Through the looking glass आज का एक नया वर्क है, Through the Looking Glass by Lewis Carroll. Carroll की राइटिंग आई है तो देखो थोड़ा बहुत तो टफ तो बनता ही है। अब कैरोल की राइटिंग है और इस वर्क को पहले पढ़ना कैसे, इसके लिए एक स्ट्रैटेजी और एक प्लान होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप समरी करा और आप एकदम से मूव कर गए, और समरी भी हर जगह अलग अलग है इसकी काफ़ी। पर मेन क्या है उसमें, जैसे कि चेस गेम के ऊपर ये पूरी कहानी को मूव किया गया है। और पहली बात तो Lewis Carroll को देखो, Charles Lutwidge and the Dodgson. अब Charles Lutwidge and the Dodgson जिस तरह से आपको प्रोनाउंस करना आप कर सकते हो, ये रियल नेम है, इसको Lewis Carroll के नाम के थ्रू जानते हैं हम। तो इनमें जब आप जैसे कि समझने के लिए निकलोगे तो Lewis Carroll के बारे में देखो, समझो फर्स्ट थिंग कि Lewis Carroll एक तो पोएट है, पोएट थे, उसके बाद क्या है फाइनली ऑथर भी, ऑथर है, पोएट है, राइटर है, सब कुछ है। साथ साथ एक चीज़ बहुत अजीब देखने को मिलेगी, मैथमेटिशियंस, ठीक है, मैथमेटिशियन सॉरी, तो मैथमेटिशियन भी है। और लॉजिक और रीजनिंग ये पावर बहुत अच्छा है, तो लॉजिक रीजनिंग पावर ये सारा कुछ इसमें दिखा दिया Through the looking glass में। और सच में आपको जब ये वर्क पढ़ोगे तो आपको लगेगा वाओ, साइंस का एक ऐसा यूज और एक इतना अच्छा कंसेप्ट और इतना अच्छी तरह से उसको घुमाना उस कंसेप्ट को, that's really outstanding है ना, वो बिल्कुल हटके लिखा है उस बात को। तो यही है Through the looking glass में। अब Through the looking glass का कंसेप्ट जो है, पहले तो जो ये सीक्वेंशियल वर्क है, एक सीक्वेंस है। इससे पहले क्या आया था, जैसे कि एलिस एडवेंचर इन वंडरलैंड, तो Alice is an central character है। तो एलिस एडवेंचर इन वंडरलैंड 1865 की राइटिंग है, 1860 is Victorian age, तो विक्टोरियन एज है। ठीक इसी से पहले आपको पता होगा 1859 में डार्विनियन थ्योरी आई थी, the theory of survival जिसे कहते हैं, और the survival for the fittest, आपने पढ़ा होगा कभी। तो 1865 की राइटिंग थी। 65 के बाद 1871 में उसका सीक्वेंस आया है, यानी एलिस एडवेंचर इन वंडरलैंड का सीक्वेंस था Through the looking glass, और ये वर्क जो है अब आपके फाइनल सिलेबस में है, तो Through the looking glass. अब एक अगर हम सब कुछ छोड़ के एकदम मतलब इसको बिल्कुल ध्यान से देखो, इस वर्क के नाम को ही देखो, तो यहीं पे काफी कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। और इसको पढ़ने की स्ट्रैटेजी क्या है, हम कौन सा स्ट्रैटेजी यूज करने वाले हैं। देखो इसमें कुछ लिटरेरी टर्म्स को अच्छे से समझ आना चाहिए, जैसे कि Dadaism क्या है, सरियलिज्म क्या है, क्यूबिज्म क्या है, ठीक है, किस तरह से इस वर्क को डडाइस्टिक बेस पे लिखा गया है कि नहीं, या सरियलिस्टिक बेस पे लिखा गया है कि नहीं, इस तरह के कंसेप्ट को, निहिलिस्टिक कंसेप्ट है कि नहीं, ये सारा जो है आपको इसी वीडियो और इसी वेबसाइट पे भी, सॉरी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे ही आपको मिलेगा। तो इसलिए ज़रूर आपको देखना चाहिए इसको और एंड तक ज़रूर देखना। और यही खासियत है यहाँ पे कि आपको यहाँ पे काफ़ी अलग अलग चीज़ और डायमेंशंस देखने को मिलेंगे। बेशक आप इस वीडियो को देखें, बाकी और फर्दर जो है बाकी लोगों के वीडियोस आप देख सकते हो, किसी के चैनल के अगेंस्ट नहीं बोल रहा मैं कुछ, पर फिर भी है ना, एक बार देखना आप और कंसेप्ट को समझना। चलो अब फटाफट शुरू करते हैं। तो पहले होगा Through the looking Glass. अब Through the looking Glass का मतलब क्या है कि हम ग्लास के थ्रू देख रहे हैं, और थ्रू का मतलब क्या है, यानी उसके उस तरफ, यानी दूसरी तरफ। तो यानी कहीं ना कहीं कहानी में ग्लास है, ये तो समझ ही आ गया होगा आपको। और Through the looking Glass का मतलब उस ग्लास के दूसरी तरफ के वर्ल्ड की कहानी है। और तो ग्लास की प्रॉपर्टी तो यूज करेंगे भाई, एक मैथमेटिशियन लिख रहा है तो जब भी कोई राइटर हो, देखो राइटर कोई भी हो सकता है, चाहे वो मैथमेटिशियन हो, चाहे उसने फिजिक्स से कर रखी हो, चाहे उसने केमिस्ट्री से कर रखी हो, पर देखो जो लिखने का तरीका है वो उसके उस कंसेप्ट को पक्का यूज करेगा। और इसमें एक्सेलेंट यूज किया गया है लेटरल इन्वर्जन कंसेप्ट का। अब लेटरल इन्वर्जन का मतलब क्या हो, छोटी क्लास में आपने पढ़ा होगा 10th में, 7th 8th की NCERT में। लेटरल इन्वर्जन का मतलब क्या है, मिरर। जिस तरह से मिरर डिजाइन होता है, आपको आपने राइट हैंड दिखाया तो उस तरफ मतलब वो लेफ्ट वाली साइड दिखेगा, राइट हैंड नहीं मतलब राइट वाली साइड को दिखाते हो तो वो लेफ्ट में दिखता है और लेफ्ट वाला राइट में दिखता है, इन्वर्टेड इमेजेस दिखती हैं। ये सारा कंसेप्ट, यही मैं अगर बोलूँ एक स्ट्रॉन्ग प्लॉट को यूज करते हुए अपने कैरेक्टर को इसी थीम के ऊपर मूव किया है। जैसे हम Through the looking Glass जाएंगे, देखो क्या एक स्टेबिलिटी होती है किसी चीज को लिखने के लिए, किस तरह से इमेजिनेशन को ड्रैग किया जाता है। पहली बात आपको लिखना है कहानी, बिल्कुल भाई लिखना है कहानी, कहानी लिखने के लिए राइटर बैठे यानी Lewis Carroll बैठे। मैथमेटिशियन है, हमें पता है कि भाई कोई एक ऐसी चीज लिखनी है जो कि इस मिरर की वर्ल्ड से दूसरी तरफ हो, यानी उस तरफ की दुनिया। अब उस तरफ की दुनिया को लिखने के लिए, क्योंकि वो इस तरफ की दुनिया से अपोजिट है, मिरर की प्रॉपर्टी पढ़ी होगी आपने, जैसे कि प्लेन मिरर को पढ़ते हैं तो लेटरल एंड इन्वर्टेड इमेजेस बनती है उसमें। तो लेटरल इन्वर्जन का जो कंसेप्ट है वो इसमें दिखाया गया, लेफ्ट टू राइट है और राइट टू लेफ्ट है। आप कोई कैरेक्टर, कोई भी आप कुछ भी मतलब कि अगर सिंपल अगर आप कोई वर्ड भी लिखोगे तो वो भी जो राइट डायमेंशन वाला है लेफ्ट में दिखेगा, लेफ्ट वाला आपको राइट में दिखेगा, जैसे मिरर में दिखता है। इसी कंसेप्ट का यूज इसमें किया गया। तो Through the looking Glass का मतलब हम ग्लास से दूसरी तरफ की दुनिया को देखने वाले हैं। सबको पता है इमेजिनेटिव राइटिंग है, क्योंकि ऐसे कोई रियलिटी में तो होता नहीं है, तो इमेजिनेटिव राइटिंग है। और क्या ये यूटोपिक है या डिस्टोपिक है, that depends on the, ठीक है, जब हम समरी करेंगे तो that depends on you, और मैं पूछूंगा। अब यूटोपिक का मतलब क्या होता है, यानी एक ऐसी दुनिया जहाँ पे सब कुछ बेहतर हो, सब कुछ सही हो। थॉमस मूर की राइटिंग थी यूटोपिया, 1556 में राइटिंग आई थी कि यूटोपिया बहुत फेमस हुई थी। यूटोपिया, वहां से एक वर्ड ये फेमस हो गया। नॉवेल का नाम था यूटोपिया, मतलब एक ऐसा जहां जहां की हम कल्पना करते हैं, जहां इक्वालिटी हो, सब कुछ बराबर हो, सब एक जैसे लोग हो, इस तरह की दुनिया। जैसे छोटे बच्चे सपना देखते हैं चॉकलेट की दुनिया, चॉकलेट के पहाड़, चॉकलेट की नदियां, है ना, सब कुछ उन्हें एक जैसा, मतलब बहुत जो तुमने सोचा हो ऐसी दुनिया, उसे कहते हैं यूटोपिक। और डिस्टोपिया और डिस्टोपिक बिल्कुल इससे अपोजिट है कि ऐसी दुनिया जहाँ पे हमने सोचा ना हो इस तरह की महामारी आ जाए या एकदम से दुनिया जो है सर्वनाश के एंड पे पहुंचे, that is called dystopic. अब ये यूटोपिक है, डिस्टोपिक है, या इसमें Dadaism है या सरियलिज्म है, या इसमें लिटरल इन्वर्जन उस तरह से यूज किया गया है कि नहीं, क्या ये निहिलिस्टिक कंसेप्ट पे डिजाइन है कि नहीं, इन सब के लिए बस थोड़ी देर तक रुको ताकि आपको मैं पूरे पहले समरी बताऊं। देखो समरी पे ज्यादा ध्यान नहीं देना, बाकी हाँ इतना तो पता होना चाहिए उसमें क्या क्या हो रहा है और क्या क्या नहीं हो रहा। वैसे तो मैं पूरे डीप में करवाऊंगा।
पर आंसर राइटिंग में कैसे लिखना है और क्या है, क्योंकि क्वेश्चन कहीं से भी उड़ के आ सकते हैं, एक ऐसी राइटिंग है। हम इसे साइंटिफिक फिक्शन भी कह सकते हैं, हमें फिलोसॉफिकल राइटिंग भी कह सकते हैं, हमें साइको बेस्ड राइटिंग भी कह सकते हैं, साइको एनालिसिस का कंसेप्ट, सिगमंड फ्रायड का कंसेप्ट, ऐसे कोई सा भी कंसेप्ट जो है इसमें, तो इसका एक हम बोल सकते हैं कि मल्टी कंसेप्ट है इसमें, और multi question points of view आ सकते हैं। कहीं की तरफ से कोई सा भी क्वेश्चन आके खड़ा हो जाएगा और उसमें आपको मीनिंग क्लियर होना चाहिए। अगर क्वेश्चन सिंपल आता है तो उसके अंदर आप टर्म्स खुद डाल सकते हो, डेडाइडिस्टिक या फिर सरियलिस्टिक कंसेप्ट डाल दो, या फिर आप क्यूबिज्म का कंसेप्ट डाल सकते हो, या साइको एनालिटिक का कंसेप्ट डाल सकते हो। बहुत सारे, यानी इतने सारे हैं इसमें पढ़ के आपको ऐसा लगेगा कि हाँ, कि मतलब अच्छा लगा हमें कि हाँ ये इसमें ये कंसेप्ट है और वगैरह है। ठीक है, अब शुरू करते हैं इससे फाइनली। तो ये है समरी। अब फाइनली समरी करनी है तो समरी में थोड़ा सा आपको समझ के चलना पड़ेगा कि कैसे है। थोड़ा इसमें समरी मेन पार्ट है। वैसे तो मैं कहता हूँ कि समरी करने की जरूरत वैसे नहीं है, पर इसमें कहानी को समझना है तभी हम उसके कुछ कुछ पॉइंट्स जो है मैं उसके उठाऊंगा और समझाऊंगा। पहले ये पूरी कहानी चेस पे डिजाइंड है, ठीक है। तो जैसे ये फाइनली चेस है, और चेस आप सबको पता होगा फाइनली क्या है क्या नहीं। एक तरफ ये है टीम और दूसरी तरफ वो है, दोनों तरफ है। एंड अगेन the queen है, then king है, ठीक है, जो हम कहते हैं राजा हो गई, रानी हो गई, ठीक है, घोड़ा हो गया, यही सब होते हैं फाइनली। तो एक तरफ इसमें रेड है, बस देखो एक तरफ इसमें रेड दिखा रखा है और एक तरफ व्हाइट। हमारे वाले में ज्यादातर ब्लैक होता है, इसमें रेड एंड व्हाइट है। तो आपको जब भी नाम दिखेंगे रेड क्वीन है या रेड किंग है या व्हाइट क्वीन है या व्हाइट किंग है, ऐसे कुछ होता है, तो नहीं, दोनों टीम अलग अलग है। अब इसमें जो कैरेक्टर है हमारे पास, वो सेंट्रल कैरेक्टर है, वो है एलिस है। एलिस एक सेंट्रल कैरेक्टर है। अब कुछ ऐसा होने वाला है कि एलिस उस दुनिया के पार चली जाएगी और एक तरह के चेस बोर्ड का गेम उसके ऊपर अप्लाई होने लग जाएगा। तो जो चेस खेलते होंगे उन्हें पता होगा कि जैसे कि आप इस टीम में आपको 8 स्क्वायर को क्रॉस करना है, 8 होते हैं उसमें, ये तो पता होगा, 8 इस साइड से और 8 उस साइड से। तो 8 एंड 8 का कॉम्बिनेशन आप सबको पता होगा, 8 जैसे हैं। तो अगर कोई यहाँ पे है, पॉन मीन्स यानी प्यादा, PAWN है ना पॉन, तो प्यादा है। जैसे अगर किसी छोटे से उसको, जो भी आप बोलते हो अपनी लैंग्वेज में, यहाँ पे मैं PAWN pawn बोल रहा हूँ, तो अगर किसी पॉन को फाइनली अगर उसे क्वीन बनना है तो उसको उसके स्लॉट को रिप्लेस करना पड़ेगा, ये तो पता होगा। जैसे मेरा अगर मान लो यहाँ पे फाइनली प्यादा निकलता है और वो जाके उस वे यानी उस वाले पॉइंट पे वो पहुंच जाता है। बचपन में हम जब खेला करते थे तो ऐसे जैसे कि आगे चले और उस वाले पॉइंट पे वो पहुंच गया। अब उस वाले पॉइंट पे तो जो जिसकी प्लेस पे पहुंचता है उस वो चीज बन जाती है। ये इसमें कंसेप्ट है चेस में। जैसे अगर वो यहाँ पे फर्स्ट स्क्वायर में है, अगर वो 8 स्क्वायर आगे करके मूव करके अगर वो क्वीन की जगह पहुंच गया, वो पॉन यानी वो प्यादा, अगर उस प्यादे ने क्वीन की जगह पे वो पहुंच गया तो यानी उसकी वो क्वीन बन गई।
तब या वो क्वीन बन गया, तो क्वीन बन गई बोलेंगे, सिंपल सी बात है। अगर इसने किसी और को रिप्लेस किया उसकी जगह से, यानी तुम दूसरे टीम में जाके जिसकी जगह तुम ऑक्यूपाई कर लेते हो तुम वो बन जाते हो। तो ये तो इसमें जो एलिस है, वो जो एलिस है वो फाइनली ऐसे ही क्वीन बनने के लिए निकली है, और वो चेस के ऊपर पूरा गेम है। क्योंकि गेम पूरा चेस के ऊपर है तो क्वेश्चन एक चेस पे तो बनता है। ये पेपर में आ सकता है कि इसकी जो प्लॉट है, इस पूरी कहानी की प्लॉट को चेस के ऊपर डिजाइन किया गया। देखो चेस में एक फ्रीडम का कंसेप्ट कहीं ना कहीं लिंगर ऑन करता है, यानी कहीं ना कहीं वो ऐसा लगता है कि सब्जुगेट हो रहा हो, किसी ने उसे दबा दिया हो, क्योंकि मॉरल प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड राइटिंग होती है। क्योंकि चेस में तुम्हारे पास अगर घोड़े की 2.5 चाल है तो वो 2.5 चाल ही चलेगा, ऐसा नहीं कि घोड़ा हवा में उड़ने लग गया या 10 चाल चल दी या कुछ भी उठा गया। हर किसी के अपने रूल्स हैं, एक ऑब्लिगेशन है, एक मॉरल ड्यूटी है, उसको उसी के फॉर्म में चलना है। और क्योंकि प्रीकर्सरिव बाय नेचर है, प्रीकर्सरिव बाय नेचर का मतलब मैं खेल रहा हूँ क्योंकि मुझे जीतना है इसीलिए मैं खेल रहा हूँ, सही बात है, नहीं मैं खेलता क्यों। तो अगर उसका इस गेम का हिस्सा एलिस है तो इसका मतलब एलिस के अंदर पक्का एक ये तो होगा ही कि उसे जीतना है, और जीतने की जगह तुम्हारे, अगर मैं ये कहूँ तुम पॉन बन के निकले हो, एक प्यादा बन के निकले हो और प्यादा ही बन के मरोगे, बिल्कुल नहीं। हर कोई अपनी लाइफ में एक फेम चाहता है, ऐसे इसमें Alice as an central character वो फेम के लिए मूव करेगी इस कहानी में। थोड़ा बहुत अंदाजा तो आपने लगा लिया होगा, एक ग्लास होगा, ग्लास की दूसरी तरफ की दुनिया है, और उस दुनिया में कहीं ना कहीं एलिस एक सेंट्रल कैरेक्टर है और वो मूव कर रही है, पॉन से स्टार्ट कर रही है, प्यादा से, और उसे 8 स्क्वायर को क्रॉस करना है और उसके बाद जिस स्लॉट पे वो जाएगी, क्योंकि उसके दिल की इच्छा है वो क्वीन बनना चाहती है, क्योंकि फीमेल है तो क्वीन है, नहीं तो किंग बनना चाहती। तो अब इसमें क्या है, इसमें जिस तरह से डिवीजन है, ये मॉरल प्रिंसिपल को डिफाइन करते हैं, और जो स्क्वायर, जो प्लॉटिंग स्क्वायर का जिस तरह से दिखा रखा है स्क्वायर बॉक्स, और किस तरह से कितने स्क्वायर को क्रॉस करना है, first second third fourth fifth six seventh eight, ये लाइफ के डिफरेंट जो है वो अलग अलग, जैसे लाइफ में एक अलग अलग आते हैं ना, अलग अलग डिफिकल्टीज आती है, उसको आपको उन सब के ओवर है ना, उन सब के थ्रू अगर आपको निकलना है, उसके बाद अपने आप को ओवर पावर करते हुए एक ऐसी पोजीशन अटेन करनी है, हर किसी का वही है। The objective and M, जो छोटे छोटे स्क्वायर क्रॉस कर रहे हैं, this is called the objective. और एम क्या है, आप क्वीन बनना चाहते हो, ऐसे अपनी लाइफ में हर कोई एक ना एक फेम चाहता है। इस तरह से हम कहेंगे this is really an example of the philosophical writing. मैं कहूंगा भाई फिलोसॉफिकल राइटिंग है। सेकंड, लॉजिक को बहुत अच्छे से मेंटेन किया गया, जो दिख रहा है Lewis Carroll मैथमेटिशियन है तो लॉजिक के बिना तो राइटिंग हो ही नहीं सकती, तो लॉजिक बहुत अच्छे से 64 है, स्क्वायर है, तुम्हें पता होगा, और फाइनली चेस बोर्ड है, दो टीम है और लॉजिक के थ्रू रखा गया है, घोड़े को कैरेक्टर ऐसे उतारे गए हैं जो कि सच में इसी के हैं, और रूल्स एंड रेगुलेशन जैसे कि प्रिंसिपल मैकेनिज्म होता है मैथ्स में, plus minus multiply divide and so on, इसी तरह से इसमें सारे रूल्स एंड ऑब्जर्वेशन बहुत परफेक्ट रखा गया, जिससे कि क्राफ्ट करा एक सेंट्रल कैरेक्टर को और साथ ही साथ थीम को, प्लॉट को, that is outstanding. Plot का मतलब क्या है, जिसके ऊपर पूरी कहानी मूव हो रही है, वो क्या एक चेस बोर्ड है।
ठीक है, इसके ऊपर कहानी मूव हो रही है। तो फिलोसफिकल और साइको एनालिटिक कंसेप्ट क्या है, माइंड के थ्रू कहानी चल रही है। देखो this is not possible कि कोई दूसरी दुनिया में जाके चेस बोर्ड के ऊपर और चेस बोर्ड का हिस्सा बन गया और उसे क्वीन दिखने लग गई, किंग दिख रहे हैं, वो सब उसकी बातों को समझ रहे हैं। It's all about the imagination. ये सब एक इमेजिनेशन की दुनिया है। मैं the utopic और the dystopic वो बाद में पूछूंगा मैं, पर अभी हम कंसिडर करके चलते हैं it's a part of the utopic, एक ऐसी दुनिया जिसकी वो इच्छा रखती थी। ऐसा पॉसिबल तो नहीं है, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं एक तरह का साइको एनालिटिक कंसेप्ट को यूज किया गया है। 1860s और 70s से जो साइकोलॉजी है उसने कदम रखना शुरू कर दिया था। बाद में यही साइकोलॉजी जो है फाइनली फ्लो होके लिटरेचर में मूव हो गई और साइकोलॉजी और लिटरेचर ने हाथ मिला लिया। This creates a new world, एक नई दुनिया आ गई in the field of literature. तो क्यूबिस्टिक राइटिंग भी कह सकते हैं। देखो क्यूबिस्टिक राइटिंग क्यों कहेंगे, देखो क्यूब है फाइनली। अब क्यूब के आप सबको पता है, जैसे कि पहले हम किसी राइटिंग को लिखते थे, this about the two dimension. Square के दो डायमेंशन होते हैं, सभी को पता है। That's length, sorry square बोलो या फिर आप रेक्टेंगल बोलो, लेंथ एंड ब्रेड्थ, तो दो डायमेंशन है। अब क्यूब में क्या होता है, तीसरा डायमेंशन और आ जाता है। तो ये राइटिंग कहीं ना कहीं आपको दो डायमेंशन से अलग करके थर्ड डायमेंशन पे मूव कर रही है। क्या हम इसे नॉर्मल राइटिंग नहीं समझ सकते? आप इसमें देख रहे हो कभी एलिस इस दुनिया उस दुनिया में गई, किससे बात कर रही है, कभी क्या कभी क्या, एक थर्ड डायमेंशन है। This is called the cubism in literature, इसी को क्यूबिज्म कहते हैं लिटरेचर में। एक और है सरियल। अब सरियल क्या है, अनकॉन्शियस माइंड। आप कई बार ये सोचते हो कि मैं उसके सपने में हूँ या वो मेरे सपने में। इसी बात पे एक राइटिंग भी थी बहुत फेमस, अगर आप थोड़े बहुत फिलोसफी की अगर आपको इन सब के कंसेप्ट का पता हो तो शंकराचार्य है ना, शंकराचार्य का नाम सुना होगा। शंकराचार्य के क्या तू सच या मैं सच, शंकराचार्य ने भी एक इसी तरह का एक वर्क लिखा था जिसमें कि एक राजा है, राजा सपना देखता है और सपने में उसे कुछ सैनिक मार रहे होते हैं। तो राजा को लगता है जो सपना देख रहा है वो हकीकत है और जो सपना देख रहा है that's a real part, और जब वो जागेगा तो वो उसे सपना लगेगा। यानी कहने का मतलब जो सैनिक उसे सपने में मार रहे थे, अगर सैनिक उसे सपने में मार रहे हैं तो वो सपना है, और जब उसे वो सपना है पर उसे वो रियल लग रहा है कि सच में सैनिक उसे मार रहे हैं। और जैसे उसने आंखें खोली तब उसे दिखा कि आसपास सैनिक जो है वो प्यार से देख रहे हैं कि राजा क्यों सो रहा है। अब उसे लग रहा था ये सपना है, तो वो कहता है ये सपना या वो सपना, यानी जो मुझे मारने आए थे वो उसे लग रहा है रियलिटी है, और ये जो है जो अशांत खड़े हैं ये सपना है, जबकि उल्टा था, ये सच या वो सच, वो सच या ये सच, ये उसे समझ ही नहीं आ रहा था। तो ऐसे शंकराचार्य के कंसेप्ट को कहते हैं अद्वैत कंसेप्ट, अद्वैता जिसे अद्वैत कहते हैं। इसी तरह का मैकेनिज्म इसमें यूज किया हुआ है कि जब आप इसमें एलिस को देखोगे, एलिस जब इस पूरी दुनिया में मूव करेगी तो बाद में पता चलता है एलिस एक रियल कैरेक्टर है कि नहीं है। ये ट्विंडल डी उसे बता देते हैं, मैं बताऊंगा जब पूरी कहानी करवाऊंगा, तो ट्विंडल डी बताते हैं कि एलिस तुम एक रियल कैरेक्टर हो ही नहीं, तुम तो रेड नाइट के सपने में आ रखी हो, तुम खुद एक सपना हो। अब एलिस जब कहानी से वापस आती है तो हाथ में बिल्ली होती है। अब ये हमेशा एक तरह का कंफ्यूजन है कि कैरेक्टर के थ्रू अगर आप मूव करके देख रहे हो सेंट्रल कैरेक्टर के थ्रू, तो आपको लगता है ये सपना है कि सेंट्रल कैरेक्टर का सपना है, एलिस का सपना है। पर जब कैरेक्टर के अंदर, सपने के अंदर जब आप देख रहे हो तो वो एक कैरेक्टर है, वो ये बोल रहा है तू इसका सपना नहीं है, तू हमारे में जो कैरेक्टर है उसका एक सपना है। तो लॉजिक, काफी लॉजिक का यूज किया। एक तो प्री प्रोग्राम्ड वर्जन का कंसेप्ट है ये, ठीक उसी तरह से जैसे मान लो मैं कहूँ कि हम सब यहाँ है, मैं पढ़ा रहा हूँ, तुम पढ़ा रहे हो, ये सब प्री प्रोग्राम्ड है। कोई किसी ने दूर से प्रोग्रामिंग करके हम सबको इस धरती पे उतार दिया है और हम आपस में एक दूसरे से जो भी हम ले दे रहे हैं, that's about the software और मैकेनिज्म है, इसके थ्रू हम मूव कर रहे हैं। हम सब प्री प्रोग्राम्ड वर्जन है। इसी तरह से रेड नाइट के प्रोग्राम्ड वर्जन के थ्रू एलिस उतारी गई है, ठीक है। तो ये काफी कुछ यहाँ पे काफी आपको सोचने का ऐसा लगेगा कि पूरा दिमाग खत्म हो गया, खराब हो गया, क्या पढ़ा था, क्या सोचा था, सारे सपने इरादे टूट गए। This is called surreal. Surrealism का मतलब ये होता है अनकॉन्शियस माइंड में। देखो दो तरह के माइंड, कॉन्शियस का मतलब जो तुम देख रहे हो, अनकॉन्शियस का मतलब जब तुम सपना ले रहे हो जो मन के अंदर है, सपना में मैं ये करना चाहता हूँ, वो करना चाहता हूँ, आपके सपनों की दुनिया, that's unconscious. Unconscious जो आप सपना देख रहे हो वही अनकॉन्शियस माइंड को जो जिस तरह से होता है इसी को सरियल कहते हैं। सरियल एक पेंटिंग के वर्ल्ड से यानी आर्ट के फॉर्म से ये लिटरेचर में आ गया, यानी तुम मन की बातों को लेके कोई राइटिंग लिख रहे हो, this is called again this surreal attitude of writing. तो ये सारे कंसेप्ट है। क्यूबिज्म देखा गया इसमें, सरियलिज्म देखा गया, बहुत स्ट्रॉन्ग प्लॉट का यूज किया गया, लॉजिक का पावर अच्छा है, ठीक है। कैरेक्टर को किस तरह से एक दुनिया से दूसरी दुनिया में फ्लो करा है, तो कहीं ना कहीं कंसेप्ट ऐसा लग रहा है कि हाँ ये कुछ फिलोसॉफिकल राइटिंग के बेस के ऊपर है और इमेजिनेशन तो वो एक्सेलेंट है। ऐसा लगेगा बच्चों की राइटिंग है, पर गलती से मत समझना बच्चों की राइटिंग है। It's an part of the satire, एक सटायर है। पॉलिटिकल सिस्टम के ऊपर भी सटायर किया गया, क्योंकि 1859 में पता है डार्विन की थ्योरी है, और डार्विन की थ्योरी ने क्या कह दिया कि हम सब कोई भगवान के बच्चे नहीं है, we all are the animals, हम सारे जानवर हैं और उसी का ही हम पार्ट है। अब जब theory of survival for the fittest या सर्वाइवल फॉर the fittest कहते हैं या थ्योरी ऑफ सर्वाइवल कहते हैं, जिसमें नाम से जानो, उसमें ये कहा कि हम सारे जानवर हैं, जो हम में से ताकतवर है वही जिंदा रहेगा। तो सर्वाइवल फॉर the fittest जैसे कंसेप्ट को इसमें उठाया गया, जो आप देख सकते हो एक स्क्वायर से एलिस दूसरे स्क्वायर में मूव कर रही है। It's example of the survival for the fittest के कौन किसके अंदर सर्वाइवल का कितना मैकेनिज्म है। तो डार्विनियन इन्फ्लुएंस को साफ देखा जा सकता है विक्टोरियन एज की इस राइटिंग में जो कि कैरोल ने लिखी है। तो काफी कुछ मैंने इतने कम टाइम में बताया है, I think समझ आ गया होगा। अगर नहीं आया तो प्लीज यार नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख देना कि ये कंसेप्ट नहीं समझ आया तो मैं इसे दोबारा करूंगा, क्योंकि मैं बार बार ही कह रहा हूँ this is the bulky writing सच में।
मतलब एक सच में दिल से कहूँ तो ये एक बल्कि राइटिंग है, जिसे कह सकते हैं हम कि इसके अंदर से इतने ट्रेसेस और सोर्सेस निकाले जा सकते हैं। इसी वजह से इतना ज़्यादा रिक्वेस्ट भी है इस वीडियो की कि मांग रही है कि इसमें ये सब क्या लिखें इसमें। तो समरी डजेंट मैटर अगेन है ना, कि समरी मैटर करती है, मैं ये नहीं कह रहा कि हर जगह आप समरी चेप आओ, बिल्कुल गलत। आप इसका लिटरेरी पॉइंट ऑफ व्यू से लिखना that's again important. ठीक है, अब शुरू करते हैं कहानी में है क्या, मेन मेन तो समझ आ रहा होगा। अब ये भी ध्यान रखना, जब हम एक एलिस एक स्क्वायर से दूसरे स्क्वायर में मूव करेगी तो दोनों स्क्वायर को ज्योग्राफिकली वाइज डिवाइड किया गया है, तो उनके बीच में नदी है जिसे दर्रा कहते हैं, या आप कुछ भी कह सकते हो इसे, it's valley कह दो आप, दून कह दो आप, द्वार कह दो आप, अगर ज्योग्राफी के स्टूडेंट हो तो आप ये सब समझते होंगे। तो चाहे वो बीच में वैली फॉर्म है, एक से दूसरी जगह जाना है तो बीच में गॉर्च बन रहा है, या आप ये कह दो रिवर एक बॉक्स को और दूसरे बॉक्स से अलग कर रही है, तो बीच बीच में आपको एक बॉक्स से दूसरे बॉक्स में जाओगे तो कैरेक्टर बदल जाएंगे, ठीक है, वहाँ की लोकेशन बदल जाएगी, ज्योग्राफिकल लोकेशन बदलेगी, वो किस किस कैरेक्टर से मूव करेगी। पर उसके अंदर क्या अपने एक सोशल आईडी को मेंटेन करना है। सोशल आइडेंटिटी जो कंसेप्ट है, जिसे ईद कहते हैं, सिगमंड फ्रायड का कंसेप्ट है, हम सबको समाज से एक आइडेंटिटी होती है, हम अपने आप को प्रूव करने के लिए निकलते हैं, और जब हम प्रूव करने के लिए निकलते हैं, this is again the example of the survival and Darwinian concept. तो इसमें कैरेक्टर जो है एक से दूसरे स्टेप में मूव करते हुए सीधा क्वीन के स्लॉट तक पहुंचना है। इसके लिए अंदर जज्बा होना चाहिए, एक जीने का एक पावर होनी चाहिए, जो विक्टोरियन एज कहीं ना कहीं लेके आती है। एक शानदार राइटिंग है विक्टोरियन एज की। और अब शुरू होती है समरी। तो देखो भाई समरी, ठीक है, ध्यान से समझना कहानी की शुरुआत कैसी होती है। एक नवंबर का दिन है, ठंड का दिन है, एलिस है, एलिस अपने रूम में बैठी हुई है, किटी के साथ खेल रही थी। किटी इसके बिल्ली का नाम है, उसके साथ ही खेल रही है, फटाफट है ना, ऊपर नीचे उछाले जा रही है। और इतने में किटी, उसके जो किटी की जो मदर है वो भी बिल्ली होगी, और बिल्ली की माँ तो बिल्ली होगी, तो बिल्ली की माँ दीना है, ठीक है, दीना उसे साफ कर रही है चाट चाट के। तो वो जो किटी है उसे एलिस उसके साथ खेलती है, पर किटी बदतमीजी कर देती है, कुछ उल्टे सीधे काम करना शुरू, कभी ये गिरा दिया वो गिरा दिया। अब आ गया एलिस को गुस्सा, तो एलिस किटी को कहती है अगर काश मैं तुझे इसे उठा के तेरे को इस मिरर में फेंक देती। उसके सामने एक मिरर लगा बड़ा सा, गोल वाला डिजाइन का, बड़ा खूबसूरत। तो कहने लगी काश मैं तुझे इस मिरर में फेंकती हूँ तो दूसरी दुनिया में चली जाती, ठीक है, ऐसे कह के वो मजाक में कहती है। पर एकदम से वो जब उठती है तो उस मिरर के आगे आती है, और फाइनली जब वो उसे कहती है कि ऐसे ऐसे कर रही होती है, कर रही होती है, तो हाथ लगाती है, उसे लगता है नहीं, मिरर के दूसरे की दुनिया वो अपने आप उसे ऐसे अंदर से फीलिंग आने लग जाती है। देखो आप इमेजिनेशन लिख रहे हो तो इतना ज्यादा आप रियलिज्म से कनेक्ट नहीं हो सकते इसमें। तो वो एक्साइटेड हो जाती है काफी ज्यादा, वहां जब मिरर के पास जाती है, मिरर के पास जाके उस मिरर को देखती है और कहती काश अगर ऐसा कुछ होता मैं किटी को उस तरफ लेके जाती, या मैं खुद उस दुनिया में जा सकती थी, कुछ ऐसा होता। अब ऐसे में क्या है, अपने आप स्पार्क प्रोड्यूस होने लग जाते हैं उस मिरर के अंदर, और एलिस कहती है वाओ ये क्या है, मतलब ये तो हटके है कुछ। और एलिस जैसे उसे हाथ लगाती है तो वो एक ट्रांसडेंटलिस्टिक फेज हम कह सकते हैं, वैसे ट्रांसडेंटल अलग वर्ड है एक, वो तो बर्थ एंड डेथ के बीच का एक साइकिल हो गया, पर वो नहीं, हम यहाँ पे कह सकते हैं दूसरी दुनिया की तरफ वो मूव करने लग जाती है, यानी जो उस तरफ दूसरी दुनिया होती है। और जैसे ही वो दूसरी दुनिया में पहुंचती है तो वो एक चेस के गेम का पार्ट होती है, तो यानी चेस के गेम का पार्ट है। वहाँ व्हाइट क्वीन जो है, देखो जैसे वो चेस के गेम पे जाके गिरती है तो स्टार्टिंग में उसे कोई देख नहीं पाता है, स्टार्टिंग में कोई नहीं देख पा रहा, ना व्हाइट क्वीन देख पा रही है ना रेड, रेड तो दूसरी तरफ है खैर। तो व्हाइट क्वीन की एक जो बेटी है, यानी बेबी होती है, छोटी सी बेटी होती है उसकी, लिली नाम की, तो जो लिली होती है वहाँ पे तो जो है who is up on table, वो टेबल के ऊपर होती है, और व्हाइट क्वीन लिली को देख नहीं पाती है कि वो कहाँ है, मेरी बेटी कहाँ है, वो तो ना मेरी बेटी कहाँ चलेगी कहाँ चलेगी। इतने में एलिस क्या करती है, उसको पकड़ के, Alice picks the queen up to help her. Alice क्या करती है, क्वीन को उठा के उस तक ले जाती है, जाओ हेल्प करो। अब ये देख के सब शॉक रह जाते हैं, क्वीन को लगता है मेरे को किसने उठाया, और किंग भी देखता है, व्हाइट किंग भी देखता है, ये कैसे पॉसिबल है कि मतलब ये क्वीन अपने आप हवा में उड़ गई और लिली को बचाने निकली है, और ये कैसे पॉसिबल है। तो एलिस अपने आसपास देखती है, फिर उसके बाद फाइनली ऐसा लिखा गया है कि वो किताब को देखती है और एकदम से उस दुनिया की तरफ वो किताब, वहां पे किताब होती है, उस किताब को जैसे वो देखना शुरू करती है उसमें एक वर्ड लिखा होता है जैबर वॉकी। अब ये जैबर वॉकी क्या है, देखो इस कंसेप्ट को समझना, जैबर वॉकी क्या है। जैबर वॉकी के ऊपर मैं एंड में दोबारा से समझाऊंगा, अभी ये समझो। जैबर वॉकी एक वर्ड लिखा होता है, ठीक है, उसमें पर क्योंकि अब ये किस दुनिया में मिरर वाली है ना, तो Through the looking glass बार बार वो बोलती है I am from the different world and I came here from the looking glass. बार बार वो हर कैरेक्टर को यही बोलती है I am here from that through the looking glass, from through the looking glass. हर वक्त मैं इस दुनिया में आई हूँ Through the looking glass, उस ग्लास के थ्रू आई हूँ। तो लेटरल इन्वर्सन का मतलब मैंने बताया था साइंस की बुक में, again left and right and right and left. तो वो ये जैबर वॉकी लिखा होता है और वो भी उल्टे अक्षरों में लिखा होता है जिसका कोई मतलब नहीं निकल गया था, मीनिंगलेस। अब मीनिंगलेस है, उसका कोई मतलब नहीं है। अब समझो मीनिंगलेस जो है कि ये दुनिया मीनिंगलेस है, ये मीनिंगलेस टर्म्स जो होते हैं कि कुछ जिसका मतलब ही नहीं निकलना, कुछ भी लिख दिया आलतू फालतू, that is called the meaningless. इसी के अगेंस्ट एक मूवमेंट आई थी लिटरेचर में, इसके अगेंस्ट एक मूवमेंट आई थी लिटरेचर में, that is called Dadaism. तो डडाइज्म इसी के अगेंस्ट थी कि कोई भी चीज लिटरेचर और आर्ट में मीनिंगलेस नहीं होता, ना मीनिंगलेस लिखना चाहिए, there should be somewhat meaning, कुछ मीनिंग होना चाहिए, बिल्कुल मीनिंग होना चाहिए। तो अभी तो समझो जैबर वॉकी लिखा हुआ है, उसमें वो उसे देखती है तो उसे कुछ सेंस ही नहीं समझ आता कि क्या है क्या नहीं है। वो क्योंकि मिरर वर्ल्ड में है तो वहां ये अक्षर उल्टा लिखा गया। जैबर वॉकी एक रियल में पोएम है, सेम इसी पोएट की, ठीक है।
ये पोएम जो है एक पोएम के फॉर्म में जैबरवॉकी, उस टर्म को जैबरवॉकी एज एन पोएम अलग से पोएम है, उस पोएम के उस जो जैबरवॉकी हेडिंग है उस हेडिंग को इस पोएम की बुक में डाला है। यानी हम समझो मेरी गेम को जो मैं समझाने की यहाँ कोशिश कर रहा हूँ। एलिस किताब पढ़ती है, उस किताब में पोएम का नाम क्या है, जैबरवॉकी। और जैसे वो जैबरवॉकी पोएम का टाइटल देखती है तो ये जैबरवॉकी पोएम भी इसी पोएट की है, पोएट कह लो, राइटर कह लो, ऑथर कह लो, मैथमेटिशियन की कह लो। और उस जैबरवॉकी को जब देखती है तो वो वहां पे उल्टा सा दिखता है, उसको कुछ समझ नहीं आता और वो इसका मीनिंग समझ नहीं पाती। एकदम से एलिस जब उससे बाहर देखती है तो finally that she is in different world, ठीक है, इन अ मिरर वर्ल्ड। अब वो दूसरी दुनिया में है, अब वो दूसरी दुनिया में आ गई। तो मेन आपको क्या ध्यान रखना है, एलिस बिल्ली के साथ खेल रही थी और उसके बाद एलिस दूसरी दुनिया में चली गई। व्हाइट क्वीन को उसने थोड़ा सा ऊपर उठाया, लिली की हेल्प करवा दी और वहाँ वो पोएम देख रही है, पोएम भी सेम पोएट का है, जैबरवॉकी। जैबरवॉकी वहाँ पे लिटरली इन्वर्टेड दिख रहा होगा। आप एक काम करना, जैबरवॉकी लिखना और मिरर के आगे जाके देखना और मुझे जरूर बताना कमेंट में कि आपने क्या देखा और क्या दिखा, ठीक है। तो पता चल जाएगा nonsense field of writing. Nonsense का मतलब ये मत समझ जाना कि ये राइटर ही बेवकूफ़ है, पढ़ाने वाला बेवकूफ़ है, सब कुछ बेवकूफ़ चल रहा है, ऐसा नहीं है। नॉनसेंस is an as, वो एज है। नॉनसेंस वे ऑफ राइटिंग का मतलब क्या होता है, जो किसी को समझना है, वो वाला नॉनसेंस नहीं है। तो नॉनसेंस मींस कि मतलब यहाँ पे सेंटेंस फॉर्म नहीं हो पा रहा, कोई एक मीनिंग ड्रैग नहीं हो रहा, that is called the nonsense. Nonsense में भी बहुत सारा सेंस होता है यार, that's an example of the nonsense. तो जैबरवॉकी को जब देखा तो उसे कुछ समझ नहीं आया। जब उसने फिर ऊपर देखा तो स्वागत है एलिस का दूसरी दुनिया में। अब आ गई एलिस दूसरी दुनिया में। जैसे एलिस देखती है हिल दिखता है उसे, गार्डन हिल्स दिखते हैं। अच्छा, ज्योग्राफी का भी एक अच्छा कंसेप्ट यूज करा है, माउंटेन, हिल, प्लेन, ठीक है, इन सबका। तो हिल दिखता है और गार्डन दिखते हैं। डिसाइड टू क्लाइंब, वो सोचती है इनके ऊपर चढ़ जाऊं। एलिस ने बहुत कुछ सोचा। एलिस ने देखा कि ठीक है, that Alice tries the path take her back to the house. वो सोचती है वापस मैं अपने घर की तरफ चलती हूँ, instead of to go hill. Hill क्यों, चलो चलो वापस चलता हूँ, वापस चलती हूँ ना कि शीशे से निकल के वापस अपने वहां पर, नहीं, that's not possible. Talking flower, जब वो फ्लावर वहाँ फूल भी बोलते हैं, देखो दुनिया में आ गई, यूटोपिक दुनिया आ गई है। टाइगर, लिली और रोज स्टॉप करते हैं एलिस को, रुक जाओ। The rose tell Alice, rose Alice को बताती है या बताता है that the tree is the garden protects them with its bark by saying the boo boo. ठीक है, तो वो कहते हैं ठीक है देखो एलिस सुनो हमारी बात, ये जो पेड़ है देखो, that the tree in the garden protects them, ये पेड़ हमें बचाता है, इसके जो बार्क के बाहर की जो खाल सी है वो हमें बचाती है, हम कहते हैं बूहू, तो ये हमें बचा लेती है। और यहाँ लग रहा है कि कहीं ना कहीं यानी बच्चों वाली राइटिंग है, अंदर पेड़ वो मतलब एक टाइगर लिली फ्लावर बोल रहा है, रोज बोल रही है ना, रोज बोल रहा है या बोल रही है, देख लेना जो भी है भाई, ठीक है। तो फाइनली वो बोल रहे हैं और वो बू वू कर रहे हैं और इस तरह से बच रहे हैं, ठीक है, ये बच रहे हैं, ये अपने बारे में बताते हैं। Alice catches the sight of the red queen, Alice को झलक दिखती है रेड क्वीन। अब समझना मेरी बात, एलिस व्हाइट क्वीन के थ्रू आई है, व्हाइट क्वीन की हेल्प करी है, तो एलिस अब व्हाइट क्वीन तो नहीं बन सकती, वो यहाँ पे एज एन पॉन है, एक प्यादा है, बाकी जैसे छोटे छोटे हैं पोजीशन पे वैसे ही वो प्यादा है। अब ये किसकी जगह लेगी इस पूरी कहानी में? रेड क्वीन की, दूसरी टीम की है ना, दूसरी टीम दूसरी तरफ है, तो रेड क्वीन की जब जगह लेगी तो ये रेड क्वीन बन जाएगी। अब ये बोलेगी मुझे रेड क्वीन बनना है। जब ये देखती है एलिस के वाह रेड क्वीन तो इस मतलब इससे लंबी है। Alice decide to go to speak to her. Alice सोचती है मैं जाकर उससे बात करूं, पर Rose ignore the Rose when suggest the Alice head in the opposite direction. Rose कहते हैं कहाँ, कैसे, किस तरफ चल दी, ऐसे नहीं होगा। अब ऐसे क्यों नहीं होगा? क्योंकि देखो जैसे हम नॉर्मल अपने यहाँ रहते हैं, अगर मुझे नॉर्थ की तरफ जाना है तो मैं नॉर्थ की तरफ जाऊंगा, पर एक चीज गलती हो गई है ना एलिस से, नॉर्थ की तरफ जाओगे तो कहाँ जाओगे? साउथ की तरफ, साउथ की तरफ जाओगे तो कहाँ जाओगे? नॉर्थ की तरफ। कई बार तो मुझे ऐसा लगता है Lewis Carroll ने कुछ ज्यादा ही दिल से लगा लिया प्लेन मिरर के चैप्टर को फिजिक्स में, और इसी प्लेन मिरर का है ना जो पूरा इसमें टेस्ट देखने को मिलेगा आपको राइटिंग में। लेटरल इन्वर्जन का कंसेप्ट 8वीं क्लास लगता है, बहुत ज्यादा जबरदस्त पढ़ाई करी थी भाई। तो लेटरल इन्वर्जन का कंसेप्ट है नहीं यार, राइटिंग के डेकोरम को मेंटेन करके रखना होता है। जब तुम एज एन राइटर हो तो तुमने मिरर के कंसेप्ट के ऊपर प्लॉट रखा है, ग्राउंड रखा है, तो मिरर के कंसेप्ट को ही यूज करना पड़ेगा, क्योंकि इससे ऑथेंटिसिटी बनी रहती है राइटिंग की, क्रेडिबिलिटी बनी रहती है। ठीक है, कुछ टर्म्स होते हैं। ऑथेंटिसिटी का मतलब हाँ ऐसे नहीं है कि हम बता दें कि उसके अपेंडिक्स का हो गया, अपेंडिक्स की वजह से कैरेक्टर मर गया और बाद में पता चला राइटर लिख रहा है अपेंडिक्स उसके पैर में हुआ था, जब पैर में थोड़ी होता है अपेंडिक्स। तो ऐसे कुछ डेकोरम मेंटेन करके रखना पड़ता है, नॉर्थ के साउथ की तरफ या नॉर्थ, नॉर्थ की तरफ साउथ। तो वो रोज ने बताया अरे उल्टे डायरेक्शन में भाग, अगर उल्टे डायरेक्शन में भागेगी तभी तो रेड क्वीन के पास पहुंचेगी, बट नहीं, आदत तो है, अब रहते अगर इस दुनिया में तो इस दुनिया की आदत होगी ना, तो उल्टे डायरेक्शन में जा रही थी वो। The queen asked Alice what she is doing here and gives her the direction how to properly carry herself. Queen ने बताया ऐसे बहुत गलत चल रहे हो, जैसे चलना है वैसे चलो, डायरेक्शन देती है। She insists that the hill is in the valley and the confusing the Alice, and Alice look around and sees the surrounding land looks like a chessboard. Alice जब बिल्कुल हिल पे ले जाती है वो क्वीन उसे, रेड क्वीन, वो कहती है देखो ये है भाई, ये अच्छा खासा ये हमारी दुनिया है। जब वो दुनिया को देखती है तब उसे पता चलता है ओहो ये तो दुनिया नहीं तो चेस बोर्ड है। अब चेस बोर्ड है तो इसने अपनी पोजीशन अपने आप को कहाँ पाया, that Alice join them as an pawn के लिए मैं स्टार्टिंग से शुरुआत करूंगी, जीरो से हीरो बनने की ख्वाहिश। तो 0 इयर्स चेस गेम में ठीक है मैं स्टार्टिंग से करूंगी, and finally that I get the 8th square, Alice can be a queen. मैं 8वें स्क्वायर को आऊंगी आपके पास और मैं क्वीन बनूंगी, the red queen. Without warning the red queen drags Alice along as they run. Alice is out of the bed and they confused, they are not going anywhere. The red queen instructs them in a normal and the person must run if they wish to say, and the Alice company in the thirst of the queen offers her a biscuit. देखो कुछ कुछ बातें हैं कि क्वीन ने उसे बिस्किट दी, एलिस कह रही कि मैं थक चुकी अब नहीं चल सकती, पर उसने वादा तो कर दिया कि मैं एट उसमें आऊंगी। It's extremely dry and but the Alice takes it to be a polite. Then the queen tell Tells Alice that how to move across the board and they disappear. अब देखो क्वीन उसे बता गई, देखो जब भी कोई ड्यूएल होता है या लड़ाई होती है कभी कहीं हो रही तो दोनों बराबर, एक पे तलवार है तो दूसरा ऐसा नहीं हाथ बांध दिए पैर बांध दिए रख दिया और कहा कि जा बहादुरी दिखा अपनी, तो दूसरी तरफ भी तो तलवार होना चाहिए, सब कुछ बराबर होगा जब मेंटेन होगा जब तो लड़ाई होगी। ऐसे उसने बोल दिया तुम पॉन से शुरुआत कर रहे हो, प्यादे हो, तुम्हें वहां से शुरुआत करना और एक स्लॉट से दूसरे स्लॉट में जंप कैसे करोगे, ये कुछ रूल्स सिखा दिए कि भाई तुम जब एक बॉक्स से दूसरे बॉक्स में आओगे तो कैसे आना है। ये उसे रेड क्वीन बना के बता के चली गई। ठीक है, यहाँ तक तो कहानी बिल्कुल समझ आई होगी। To get her the bearings and the Alice looks around and tries to identify the major river on the mountain. वो ऊपर से देख रही है, देखो वो फर्स्ट स्क्वायर में अब सेकंड स्क्वायर की तरफ वो मूव कर रही है and she runs down the hill and the jumps over the first brook. पहले ब्रूक को उसने कवर कर, मतलब जंप कर दिया। ब्रूक मीन्स अगेन रिवर, तो पहले रिवर को उसने क्रॉस करा और ये आके गिरी अब वो सीधा सेकंड स्क्वायर में। She finds herself in the train, भाई ट्रेन में देखा उसने आपका अपने आप को। अब ट्रेन है, देखो ट्रेन मूव कर रही है उल्टी डायरेक्शन में, जैसे ट्रेन को इस तरफ जाना है ट्रेन जा दूसरी तरफ रही है, लोग अपोजिट डायरेक्शन की तरफ बैठे हुए हैं और अंदर लोग कौन कौन बैठे हैं, देखो अंदर सारे एनिमल्स बैठे हुए हैं। एनिमल्स में the guard ask everyone for the ticket, सबको गार्ड कहता है काम करो टिकट लो। एलिस विदाउट टिकट, भाई टिकट कहाँ होगी, वो तो छलांग लगाइए सीधा। तो guard disappear and the Alice hear the insect voice, guard चला गया। अब एलिस ने देखा कि ठीक है इंसेक्ट की वॉइस सुनी, ग्नाट मींस इंसेक्ट। तो they suggest the jokes and she would make the train leaps over a brook and the Alice and the Gnat find themselves under a tree and the Gnat is the size of the chicken. अब देखो जब वो ट्रेन में जा रही थी, ट्रेन के सीन को मैं समझाऊंगा। ट्रेन के अंदर अलग अलग जानवर है, अब जानवर में कौन है, गोट भी बैठे हुए हैं भाई साहब, वहाँ पे बकरी बैठे हुए हैं, बकरी बैठे हुए हैं, जिराफ बैठे हुए हैं, सभी बैठे हुए हैं सीट पे बिल्कुल वेल डिसिप्लिन। और अखबार भी बैठा हुआ है, देखो अखबार भी चेयर पे बैठा हुआ है और अखबार एलिस को कहता है तूने मुझे पढ़ा क्यों, मेरे बिना परमिशन के हिसाब से तूने मुझे पढ़ कैसे दिया। अब एलिस कहती है कि मैंने कहाँ पढ़ा, मैंने तो आपको देखा ऐसे न्यूज़पेपर होते हैं। वो कहने लगे तुम्हारे एरिया में फिर कैसे न्यूज़पेपर होते हैं। एलिस कहती है नहीं नहीं हमारे एरिया में तो न्यूज़पेपर ऐसे आते हैं कि मतलब सुबह आ जाते हैं, मैं भी तो सुबह में ही आ रहा हूँ। तो बाद में वो बीच में स्टेशन में कहता है ठीक है मेरा स्टेशन आ गया, पर तुम बहुत ज़्यादा मुझे र्यूड लगी, इस तरह से बात नहीं करना चाहिए, तुम मेरे प्राइवेट पार्ट को कैसे पढ़ रहे हो, अलग अलग पार्ट खबर कैसे पढ़ रहे हो। तो जैसे स्टेशन आएगा तो तुम मैं वो पूरा अखबार में बदल जाता है और एलिस को कहता है मुझे उठा के बाहर फेंक दो, इस तरह का है। तो वहाँ पे गोट भी देखने को मिलती है ना, बकरियां बकरियां भी ज्ञान की बातें बता रही हैं, इस तरह से। ये था भाई सेकेंड रो। तो जैसे ही वो ट्रेन से वो जा रहे होते हैं, ट्रेन में फाइनली ट्रेन रुक जाती है, सारे सवारी उतर जाते हैं। ट्रेन ड्राइवर कहता है फाइनली कि ठीक है आपका स्टेशन आ गया, आप उतर जाओ। उतरने के बाद उन कहते हैं धक्का लगाओ। जैसे वो बेचारे धक्का लगा रहे होते हैं, ट्रेन जो है अब फाइनली ट्रेन दूसरे उसमें चली जाती है, वो यहीं रह जाती है। क्योंकि ट्रेन को धक्का मारो, देखो जबकि ट्रेन के लिए इंजन और वैगन ये सारे होते हैं, पर नहीं, क्योंकि हम मिरर की दुनिया में हैं तो सब अपोजिट होगा। तो ट्रेन को धक्का मारती है वो और वो सोचती है ट्रेन रुकेगी, पर ट्रेन तो आगे निकल गई। अब ट्रेन निकल गई और ये था हमारे पास सेकंड स्क्वायर। तो सेकंड स्क्वायर में उसने देखा कि एनिमल्स के बारे में किस किस तरह के एनिमल हैं, कौन कौन क्या है, फलाना सब कुछ।
अब उसके बाद जब एलिस है अगले वाले स्क्वायर के थ्रू मूव करती है, leaps over a brook, third square में आ गई है। अब एलिस देखती है ग्नाट को, ग्नाट मीन इंसेक्ट, देखो हाथी जैसे इंसेक्ट दिखते हैं उसे ऊपर, हाथी भी है वो, मच्छर भी है वो, मधुमक्खी भी है वो, सबका रिमिक्स, यानी सूंड निकले हुए, सूंड से फूल का रस खींच रहे हैं और इधर अपने बच्चों को खिला रहे हैं, इस तरह का कोई सीन देखने को मिला। <clears throat> कीड़े जो है चिकन के साइज के दिख रहे हैं। They discuss the different insect about doesn't answer it. वो कई क्वेश्चन पूछती है कि कौन हो तुम, क्या हो तुम, हाथी हो, एलिफेंट हो, एलिफेंट नहीं हो तो भाई तुम क्या हो, तुम बी हो, क्या हो तुम, कौन हो, कोई जवाब नहीं एलिस को, सबने इग्नोर मारा। The Gnat makes one of the final joke but they disappear when the Alice points out that the joke was terrible. तो ग्नाट जो है वो जोक मार के चले गए उसके ऊपर, ठीक है। और जब एलिस बोलती है ये कैसा है, तो भयानक सा जोक था, तो वो भाग गए ना, कीड़े ही भाग गए वो जो बड़े बड़े साइज के थे सब। Alice moves on and comes on a wood which individual forget all the names. A fawn appears and helps the Alice through the wood, and on the other side the fawn remember its name that is supposed to be scared of the human, so it leaps away in fear and the Alice cries of the loneliness. The Gnats make एक फाइनल जोक करता है, एलिस उसके बाद चली जाती है। एकदम से जब एलिस आगे जाती है जंगल में और आगे जाती है तो फॉन मिलता है। फॉन यानी वही है ना जो हिरन उरन के जो बच्चे होते हैं, इस तरह का वो फॉन आता है उसके आगे। और fawn on the other side the fawn remembers its name. सब इस दुनिया में देखो सब अपने नाम को भूल जाते हैं, एलिस भी भूल जाती है, पर फॉन को अपना नाम पता होता है। And that it is supposed to be scared of the humans, और फॉन को पता होता है कि ये जो एलिस है कहीं ना कहीं ये इंसान है, और इसी को देखे वो डर से भाग जाता है, क्योंकि आपको पता है यानी यहाँ पे कहीं ना कहीं इतने सटायर भी है, एक तरह से हम कह सकते हैं कि हिरन और इंसान, हिरन की कितना शिकार करते हैं इंसान, उसे लग जाता है कि ये भाई ये इंसान है, कहीं ये मेरी शिकार ना कर दे, तो गायब हो जाता है और अकेली रह जाती है एलिस। फिर एलिस रोती है। The cries of loneliness, ठीक है, यहाँ तक अभी खत्म हुआ। तो फर्स्ट स्क्वायर देखा आपने, सेकंड देखा, ट्रेन के बाद आपने देखा फॉन वाला area, Gnat and fawn. Alice finally reaches the identical man. अब दो आइडेंटिकल मैन मिलते हैं, this is again important. आगे जाती है, जब वहां पे वो रो रही होती है तब दो आइडेंटिकल मैन एक जैसे दिखने वाले आ जाते हैं, Tweedledum and the Tweedledee. दोबारा से मिरर का एक एक्सेलेंट एग्जांपल मैं कहना चाहूंगा, बहुत अच्छा एक्सेलेंट एग्जांपल। एक जैसे दिखने वाले लोग हैं ना, identical, Tweedledum and Tweedledee. She remembers an old song about the brother name the Tweedledum and the Tweedledee. एक और पुराने गाने को गा रहे होते हैं और कच कच कर टक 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 चलते आते हैं। वो Alice asks how to go through the wood, वो कहती कैसे जाऊं मैं और आगे, but the brother ignores her, वो इग्नोर कर देते हैं। दोनों भाई हैं, ट्विंडल डी और Tweedledum. They extend of the hand to shake it and not wanting to offend either of them. वो आपस में हाथ मिलाते हैं ट्विंडलडम और ट्विंडल डी, और दिखाते हैं दोनों में बहुत अच्छा भाई मिलाप है, है ना, एक तरह के यार बहुत प्यार से रहते हैं, पर उनका सारा प्यार निकल आया, एक छोटी सी बात पीछे एक दूसरे के चिपट गए, वो उसको पीट रहा, वो इसको पीट रहा, ये चल रहा था इनके बीच में। Alice takes both of their hands in the same time and they dance in a circle. Then the Tweedledee decide to recite a poem, The Walrus and the Carpenter. Tweedledee कहता है मैं पोएम सुनाऊंगा, ठीक है, पोएम में वॉलरस और कारपेंटर की पोएम है, एंड में कवर कर दूंगा इस पोएम में था क्या। And he ignores the Alice request for the direction. Alice उससे पूछी मैं आगे कहाँ जाऊँ, मुझे बताओ, डायरेक्शन बताओ।
लेफ्ट साइड में जाऊं या राइट साइड में जाऊं। अब ट्विंडल डी कहता है कि लेफ्ट में जाओ राइट में चली जाओगी, राइट में जाओ लेफ्ट में चली जाओगी, लेफ्ट राइट में जाओ राइट लेफ्ट में जाओ। और ट्विंडल डम कहता है नहीं, राइट में जाओगे तो लेफ्ट में जाएगी, लेफ्ट में जाओगे तो राइट में जाएगी। अब लड़ाई इनके इन दोनों पीछे ही होगी। एक कह रहा है लेफ्ट में जाओ तो राइट में जाओगे, राइट में जाओगे तो लेफ्ट में, दूसरे कहने कि ना राइट में जाओगे तो लेफ्ट में जाओगे, लेफ्ट में जाओगे तो राइट में जाओगे। अरे बात तो एक ही है। तो ट्विंडल डी और ट्विंडल डी आपस में एक दूसरे को खत्म करने पे उतर गए। जो उनका भाईचारा पहले चल रहा था सारा भाईचारा उनका उतर गया। तो उसके बाद है the poem is about, देखो वॉलरस और कारपेंटर की पोएम किसके ऊपर बेस्ड है, एक ये पोएम जो है वो एक कैरेक्टर ऑयस्टर के ऊपर है, ठीक है। ऑयस्टर आपको पता होगा है ना, समुद्र के साइड में जो ऑयस्टर होता है। इनकी लड़ाई चल रही थी कि इतने में वॉलरस एंड the carpenter की पोएम सुनाते हैं, जिसमें कि मैंने बताया था ट्रिकिंग the oyster. Oyster देखो एक बार बीच में जाते हैं और ऑयस्टर को खाना होता है। तो ट्विंडल डी, ट्विंडल डम और ट्विंडल डी है, ट्विंडल डी इनमें से, ठीक है, ट्विंडल डी इनमें से वो उसको ऑयस्टर पसंद नहीं पर फिर भी वो खाता है। ट्विंडल डिम जो है वो भी ऑयस्टर को खाता है। अब इन्हें खाते खाते ये पता ही नहीं होता इनमें से किसने कितनी को खा लिया है, ठीक है। तो ये जो है ट्विंडल डम और ट्विंडल डी, इसकी कहानी बता रहे हैं वॉलरस और कारपेंटर की। सॉरी यहाँ पे एक गलती की, वॉलरस एंड कारपेंटर की कहानी है। तो ये दोनों कैरेक्टर हैं इसमें जो कि किसको खाते हैं, ऑयस्टर को खाते हैं, पर वो गिन नहीं पाते कितने ऑयस्टर। उन्हें लगता है कुछ मुट्ठी भर के ऑयस्टर होंगे जिसे खाना होगा, पर जब बीच में पहुंचते हैं तो बहुत सारे ऑयस्टर होते हैं और कोई किसी को खा रहा है, कोई किसी को खा रहा है। तो मतलब वॉलरस और कारपेंटर इतने सारे ऑयस्टर खा जाते हैं कि इनको गिनने में ही नहीं पता चलता कि कितने खा रहे हैं। वॉलरस जिसमें कि ऑयस्टर को पसंद नहीं करता पर फिर भी वो खाता है, और जो कारपेंटर है वो बहुत ज़्यादा खा जाता है, उसे पता ही नहीं होता गिनने में। कहीं ना कहीं बाइबल का कंसेप्ट को इवोक किया गया। बाइबल में एक बात है, बाइबल में लिखी हुई ना कि तुम मेरे बेटे हो, तुम्हारा हक है कि तुम धरती के ऊपर राज करो और आसमान पे राज करो, जानवर जानवरों पे राज करो, जानवर जानवरों पे नहीं, सिंपल जानवरों पे राज करो। बाइबल की लाइन है कि ये इस तरह से हम सबको पावर दिए गए कि हम नेचर को यूज कर सकते हैं, उसका जितना मर्जी यूज कर सकते हैं, पर हमें खुश रहना है। This is the basic necessity about to be happy, खुश रहना, ये बाइबल में लिखी हुई लाइन, ठीक है कि हम नेचर को यूज करो और जितना करना, गलत लाइन है वैसे तो नेचर को यूज करो, एनिमल की यूज करो जितना ज्यादा यूज करना है, और ये सब कुछ तुम्हारे लिए क्योंकि तुम मेरे बेटे हो। इसी तरह का कुछ कंसेप्ट बाइबल से कंसेप्ट को इवोक करके इसमें कहीं ना कहीं फिलोसॉफिकल एंड को या फिलोसॉफिकल नेसेसिटी को दिखाया गया इसमें। अब क्या होगा finally, Alice tries, the character was better person, she hears a loud noise, एकदम से तेज आवाज सुनती है। Alice and the Twindle leads her to the sleeping Red King and says Alice isn't real. अब यहाँ पे कंफ्यूजन शुरू हुई। ट्विंडल ली कह देता है कि एलिस तुम तो सच हो ही नहीं, that you are not real character, you are just a part of the dream. और किसके ड्रीम का? रेड किंग के, ठीक है, रेड किंग का तुम सपना हो यार, तुम नहीं हो सच।
अब ये तो बहुत बड़ी बात कह दी कि एक कैरेक्टर को फेक एज एन कैरेक्टर बता दिया। अब एलिस, और एलिस तो टेंशन में ही, साथ साथ तुम और मैं भी टेंशन में, पढ़ाने वाला भी टेंशन में और पढ़ने वाला भी उस तरफ टेंशन में। तो she is all about the character the Red King's dream. तुम सिर्फ रेड किंग की ड्रीम हो। This makes Alice cry. Alice को अब रोने लग जाती है वो, and console herself by insisting this is all nonsense, ये सब कुछ नॉनसेंस है वो कहती है। She makes a final plea for the direction and the brother decide that they must fight over a broken rattle, and they make the Alice them strap their armor and the linens and the pillows, and but before they can fight a huge crow flies over and send them running for cover. अब आपस में वो एक दूसरे को ऐसे लड़ रहे होते हैं, अपने हथियार निकाल लेते हैं। वो उनसे पूछती है डायरेक्शंस बताओ, डायरेक्शन बताओ। इतने में एक ऊपर एक बहुत बड़ा क्रो आ जाता है and flies over and send them running for the cover, और उन्हें उठा के ले जाता है। ठीक है, इस तरह का कुछ एंडिंग है इसमें। अभी पूरी कहानी एंड नहीं हुई है। This about the four square है ना, फोर्थ स्क्वायर। अब आगे नेक्स्ट स्क्वायर की तरफ मूव। फाइनली जो डिसेबल्ड वाइट क्वीन है वो एलिस की तरफ भागती है शॉल के लिए, और एलिस क्या करती है, क्वीन की हेल्प करती है और शॉल और उसके हेयर को टक कर देती है बिल्कुल सही तरह से। सो the queen offer करती है एलिस को कि मैं तुम्हें मेड रखूंगी अपने घर पे। पर एलिस के दिमाग में तो सपने किस चीज के थे, सबको पता है क्वीन बनने के। तो एलिस रिफ्यूज कर देती है और कहती है she is not interested in the compensation, मेरे को ऐसे कुछ नहीं चाहिए। And Alice even more confuse when the queen tells her about the remembering in both direction. अब एलिस को क्वीन सोचती है चलो एलिस की हेल्प कर देती हूँ मैं। अब क्वीन एलिस की हेल्प कर रही है, उसको डायरेक्शंस के बारे में समझा रही है। तो हमें पता है कि देखो कहानी की शुरुआत वाइट क्वीन है, ये ध्यान रखना, वाइट क्वीन, और एलिस को बनना क्या है, रेड क्वीन, ये पक्का पता होना चाहिए, भूल मत जाना बीच में। तो वो उसे समझाती है क्योंकि देखा होगा कई जगह क्वीन ने हेल्प करी है एलिस की, एक स्क्वायर उससे मूव करने में, दूसरे स्क्वायर में मूव करने में एलिस की काफ़ी हेल्प की है क्वीन ने। तो एलिस को क्वीन समझाती है डायरेक्शंस के बारे में। Alice follow the queen over a brook and then finds herself in a dark shop with a knitting sheep. अब एलिस जो उसको फॉलो करती है क्वीन को ब्रूक तक, यानी नदी तक करती है, क्योंकि पता होगा एक उससे दूसरे उसमें जाने में नदी का वो लेना पड़ता है, नदी को क्रॉस करना पड़ता है। तो फिर हम दूसरे स्क्वायर में पहुंचते हैं, तो वो उसको वहां तक फॉलो करती है, फिर शीप बीच में, और ऐसे ऐसे करते करते वो शीप तक पहुंच जाती है, एक और स्क्वायर बॉक्स की तरफ मूव हो गई। Alice tries to look at the things in the shop, but if she looks directly at something she can't see it. देखो वो चीज़ जो वो देखती है वो उसे देख नहीं सकती। ऊपर देखो एक लाइन और ध्यान देना आपको, जो लाइन मिस हो गई यहाँ पे, कि जो क्वीन है, वाइट क्वीन जो है, जिसके शॉल और उसने उसको टक किया था, फाइनली सेट किया था, तो उस क्वीन ने एलिस को ये भी बताया कि ये जो पूरी दुनिया है, यानी ये जो Through the looking glass, यानी ग्लास के उधर वाली दुनिया, यानी उनकी दुनिया वाइट क्वीन की, यहाँ पे सब कुछ थोड़ा उल्टा होता है। अब उल्टा होने का मतलब उसने बताया, जैसे कि मान लो किसी के पिन चुभी, जैसे लिख रहे हैं ना pain before the pricking her finger on a brook, कि अगर पेन मतलब फिंगर अगर जो है फिंगर में अगर पिन लग जाए, कुछ भी चीज़ लग जाए, तो पहले इंसान के अगर जैसे पिन लगता है उसके तो वो क्या है, वो चीखेगा, चीखने के बाद उसके बाद उसके उसमें से ब्लड निकलेगा। पर यहाँ पे उल्टा होगा, पहले ब्लड निकलेगा फिर उसके वो पिन जाएगी, ठीक है, पहले चीखते हैं यहाँ पे बाद में चीखेंगे। तो ये भी समझाया है कि हम जिस दुनिया में लिटरली इन्वर्टेड, मैंने बार बार स्टार्टिंग में भी कहा कि ज़्यादा ही लिटरल इन्वर्सन का यहाँ पे कंसेप्ट रखा गया है, पर क्योंकि ये जस्ट है, एक फेयर है, एक सच में मैकेनिज्म है, इस तरह से लिखना ही पड़ता है, राइटर भी अब क्या करे, तो वो ये तो बिल्कुल उल्टा है यहाँ पे भी, पहले वो खून निकलेगा फिर उसके बाद पिन के चुभने की वो, फिर उसके बाद एंड में वो रोएंगे ऐसे। जबकि ऐसे क्या होता है कि पहले चुभते के साथ पिन में आवाज़ आती है बहुत तेज चीखने की। तो ये और ध्यान रखना। फिर फाइनली वो शीप तक पहुंच गई। एलिस जो एक नए स्क्वायर बॉक्स में है। अब वहां पे क्या होगा, in the shop but if she looks directly, किसी चीज को वो डायरेक्टली देखे तो वो उसको चीज वो दिखेगी नहीं। तो एलिस उसके बाद क्या करती है, stops to gather the beautiful rushes and but she doesn't notice the rushes wilt and soon and this in boat. अब एलिस इतना ज़्यादा देखो, क्योंकि मैंने पहले बोला था ज़्यादा से ज़्यादा वो कंसेप्ट रखा गया है इसमें। अब कंसेप्ट का मतलब यहाँ पे इस तरह से इमेजिनेटिव वर्ल्ड है, फिर उसके बाद थोड़ी वैसी राइटिंग भी है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा एनिमेटेड फिगर और उसके कंसेप्ट को ज़्यादा दिखाना पड़ेगा। तो यही वजह है कि अलग अलग वेबसाइट पे इस कहानी को अलग अलग डायरेक्शंस में दिखाया गया है, जिसको जैसा लगा सही वो है। पर हमारे क्योंकि कोर्स में है तो कोर्स में जो ओरिजिनल टेक्स्ट है हमने उसी के थ्रू इसको कवर किया है। जब आप इसकी अलग अलग जगह से जब आप इसको देखोगे तो कई जगह आपको जोकर देखने को मिलेगा क्वीन की जगह, कई जगह क्वीन देखने को मिलेगी, कई जगह कुछ और देखने को मिलेगा। But this is about the original text जिसके थ्रू हमें ऐसे ही मूव करना पड़ेगा। तो एलिस जो है फाइनली अपने आप को एकदम से बोट में पाती है और बोट में देखती है। Alice then sheep and are back on the shop. फिर Alice agrees to buy an egg. और सडनली उसके बाद देखते देखो एलिस शॉप से दुकान पे थी अभी थोड़ी देर पहले, पहले वो शीप के पास आ गई, फिर शीप के पास से वो एकदम से वो देखती है तो शीप और वो दोनों शॉप पे चले जाते हैं। अब एलिस और फिर बोट पे चले जाते हैं, बोट से फिर दोबारा किस पे आ जाते हैं, शॉप पे आ जाते हैं। अब शॉप पे दोबारा आ गए। वही दुनिया का एक कंसेप्ट दिखाना है कि सब चीज उल्टा चलती है ना, पहले वहां गए वहां गए फिर वापस दोबारा वहीं आ गए। The sheep sets the egg down. अब वहां पे वो एक एग खरीदती है Alice. Alice agree to buy an egg और Alice set the egg down. वो जैसे अंडे को नीचे रखती है, एलिस वॉक्स टुवर्ड्स it, उसकी तरफ जाती है, फिर एकदम से ये घूम के एग जो है वो एकदम से हम्टी डम्टी में बदल जाता है। कई जगह आपको देखने को मिलेगा कि एलिस जो है एकदम से एक स्क्वायर को क्रॉस करके वो दूसरे क्रॉस की तरफ मूव, दूसरे स्क्वायर की तरफ मूव हुई और सीन में बीच में से कहीं ना कहीं कुछ काट के एकदम दिखा दिया गया है कि जैसे कि एलिस जो है वो हम्प्टी डम्प्टी के साथ आ गई। तो ऐसे कंसेप्ट को भी यूज कर रखा है, पर इसमें ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है कि नहीं उसमें बीच का दिखाना है, हमें स्टेप बाय स्टेप दिखाना है। Again summary is not important. बस हाँ, एलिस अगले स्क्वायर में पहुंच गई वो इंपॉर्टेंट है। आगे थोड़ा बहुत तो राइटर के पास भी पावर होता है कि वो कुछ कुछ चीज़ों को इमेजिनेटिव वर्ल्ड में, और ऊपर से आपको मैंने बोला है कि रियल बेस्ड स्टोरी तो है नहीं है, इमेजिनेशन एक तरह का यूटोपिक राइटिंग है उसके ऊपर। और इसमें अब कुछ पावर जो है राइटर अपने पास रखते हैं जिसमें कि वो किसी भी चीज़ को मोल्ड कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, उसके पीछे उन्हें कोई रीज़न देने की जरूरत नहीं है। तो Humpty Dumpty is offended by everything Alice says, so Alice quietly recites the nursery rhyme. Humpty Dumpty को एलिस अलग अलग चीज बोल रही है, पर एलिस हम्प्टी डम्प्टी को एलिस की कोई बात पसंद नहीं आ रही। ये हम्प्टी डम्प्टी वो ही है जो आपने बचपन में पढ़ा था, Humpty Dumpty sat on a wall, एक बड़ा अंडा जिसमें क्रैक हो, ठीक है, दीवार पे बैठा हुआ है इस पूरे उसमें वो। और जब हम्प्टी डम्प्टी, अब ये देखो सीन शिफ्ट हुआ है, हम्प्टी डम्प्टी दीवार पे बैठा हुआ है एक तरह से, और वहां वो बातें कर रहा है एलिस के साथ, और एलिस जो है उसे नर्सरी राइम सुना रही है कि मैंने तुझे बचपन में पढ़ा था, क्या तुम सच में हो? हम्प्टी डम्प्टी कहता है हम तो कब से हैं, हमें ये नहीं पता कि तुम सच में हो। When Alice introduces herself to the Humpty Dumpty, he insists that her name is stupid. It doesn't tell him anything about what shape Alice is. तो हम्प्टी डम्प्टी एलिस की बेइज्जती कर देता है, कहते हैं तुम्हारा नाम एलिस का मतलब क्या है? मेरा नाम देखो हम्प्टी डम्प्टी, इसका मतलब निकल के आता है यानी मोटा फूला हुआ, एक जगह रुकने वाला, अंडे टाइप का। मेरे नाम का मतलब है, पर तुम्हारे नाम का क्या मतलब है? तो नॉनसेंस वाली बात है, ठीक है। उसको कहता है एलिस को कि बकवास बात है। फिर कहता है डिस्कस थी एलिस की एज के बारे में, तुम तो ऐसे लग रही हो जैसे कि 7 साल की भी नहीं हो, मेरे को देखो मैं 7.5 साल का हूँ। Not wanting to argue, the Alice compliments the Humpty Dumpty's belt. He snarls that it's the carpet and was unbirthday present, and he tells the Alice that the unbirthday presents are better than the birthday present. दोनों आपस में बहस कर रहे हैं। वो कह रही है, he tells Alice, वो एलिस को कहता है कि अनबर्थडे प्रेजेंट यानी जो बर्थडे पे प्रेजेंट नहीं दिए जाते वो ज्यादा बेहतर होते हैं बर्थडे प्रेजेंट से। एलिस जो है फाइनली परप्लेक्स्ड, कंफ्यूज हो जाती है उसके साथ बात कर करके, इतना ज्यादा कंफ्यूज हो जाती है वो। But the Humpty Dumpty says that the words mean whatever he wants them to mean. Humpty Dumpty कहता है अक्षर का जो मतलब होता है वो तुम पे डिपेंड होता है, तुम उसके मतलब को कैसे लेते हो। दोबारा एक फिलोसॉफिकल राय, एक लाइन को, एक कंसेप्ट को यहाँ पे कहीं ना कहीं इवोक किया गया है। तो जैसे कि मीनिंग जो है वो टेक्स्ट में नहीं होता, वो रीडर के माइंड में होता है। अब वो जो वर्ड जो है वो जहाँ पे आता है that depends on the reader, वो रीडर पे होता है। जैसे कि मैंने कही, आपने देखा होगा कई जगह, जैसे कि I love fish and I love fish, एक मांसाहारी ने बोला I love fish, इसका मतलब लव का मतलब वहाँ वो प्यार नहीं करेगा, वो उसे खा जाएगा। एक शाकाहारी ने कहा I love fish, इसका मतलब वो उसे प्यार करता है, वो उसे पालेगा। तो वर्ड में मीनिंग नहीं है, मीनिंग कहाँ पे है? मीनिंग हमारे दिमाग में। ऐसी बातें हम्प्टी डम्प्टी ने कही है कहीं ना कहीं, philosophical writing and psychological concept.
Alice asks the Humpty Dumpty to help her and decode the Jabberwocky. Alice कहती है हम्प्टी डम्प्टी को बड़े ज्ञान की बातें बता रहे हैं ना, सारी तरह की बातें, तो ये बता, चलो इससे पूछती हूँ कि ये जैबरवॉकी क्या है जो स्टार्टिंग में मैंने देखा था। He gets through the first verse, पहले हम्प्टी डम्प्टी पहले वर्स को पढ़ता है, जैबरवॉकी को हम्प्टी डम्प्टी की खुद लग जाती है, उसे खुद नहीं समझ आता। And then the Alice listen to a poem that he wrote just for her. और उसके बाद एलिस वो कहती है कि ठीक है बताओ क्या मतलब है। फर्स्ट वर्स पढ़ने के बाद then forces the Alice, उसके बाद वो एलिस को फोर्स करने लग जाता है to listen to a poem he wrote just for her. कहते तुम इसे छोड़ो, मैंने तुम्हारे लिए कुछ पोएम लिखा है एलिस, उससे सुनो। And it's about the fish and it ends abruptly. कुछ भी नहीं था उसमें, कहीं ना कहीं हम्प्टी डम्प्टी का बचने का तरीका था, क्योंकि हम्प्टी डम्प्टी को खुद ही नहीं पता था जैबरवॉकी का मतलब क्या है। और एक तरह का नॉनसेंसिकल फेज यहाँ देखने को मिला। मैंने बोला था राइटिंग में काफ़ी कुछ ऐसा है जो आपको समझ ही नहीं आएगा। एलिस फिर ट्रैवल करते हुए आगे पहुंचती है, हियर से क्रैश, वो एक क्रैश सुनती है एकदम से। काफ़ी सारे नाइट आते हैं हॉर्सेस के ऊपर, काफ़ी सारे घोड़े के ऊपर। क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए इसलिए मैं थोड़ा सही तरह से इसको कवर करूंगा, पर चिंता मत करना, टेंशन मत लेना, मैं सब कुछ बताऊंगा। The knights can't stay on their horses. अब देखो नाइट के साथ ये प्रॉब्लम है, वो घोड़े के ऊपर टिक ही नहीं पा रहे। यहाँ देखो घोड़े कैसे दिखाए गए हैं, कुछ तो यूनिकॉर्न है और कुछ क्या है कि ऊपर उनके आदमी वाला शरीर है, ऊपर मुंह जो है वो इंसानों वाला है और पीछे जो है वो घोड़े वाला है। एक तरह का कंसेप्ट जो कि गिरीश कर्नाड ने हयावादने में भी यूज किया था, उस तरह का कंसेप्ट है। तो knight can't stay on their horses, ठीक है, तो वो टिक ही नहीं पा रहे हैं। तो she comes upon the white king. अब व्हाइट किंग के पास पहुंच गई कौन, Alice, who explain that he sent all his horses and the men. वो कहता है कि मैंने अपने सारे घोड़े और सब कुछ भेज दिया, सिर्फ दो को छोड़ के हम्प्टी डम्प्टी के लिए मैंने रख रखे हैं, कल परसों अगर उसमें दिक्कत आए तो उसकी हेल्प करेंगे। They see one of the king's messenger. अब वो देखते हैं किंग के मैसेंजर को। अब ये वो कौन है यहाँ पे, finally the men except the two of them, यानी सिंपल एलिस है और कुछ वहाँ पे हैं जो कि किंग के मैसेंजर को देखते हैं, उसका नाम क्या है, कमिंग ऑन the road. वो रोड के ऊपर से, वो रोड के उससे आ रहा होता है। और अब देखो यहाँ पे कुछ बातें, मैं समझ रहा हूँ कि काफ़ी कुछ कॉम्प्लेक्सिटीज आ रही है, बस एक तरह से शॉर्ट एंड शॉर्ट समझो, मेन मेन चीज़ उठाओ। एलिस अब आती है, घोड़े दिखते हैं, घोड़े यूनिकॉर्न टाइप के हैं, कुछ नाइट टाइप के हैं। वो वाइट किंग को देखती है, वाइट किंग बोलता है मैंने दो घोड़े रख रखे हैं, किसके नाम के लिए, हम्प्टी डम्प्टी के लिए। ऐसे कुछ चल रहा होता है। और हेगा जो है, हेगा जो किंग का मैसेंजर है, और एलिस जो है खेल रही होती है गेम, एक बकवास सा गेम होता है जिसमें वो एच नाम से चीज़ों को उठाती रहती है। एच नाम से जो भी चीज़ बने, जैसे कि हम्पल उम्पल जो भी एच से जो भी बनता हो, वो सारे कुछ उसे उठा उठा के, वो बच्चे नहीं खेलते जैसे कि उस तरह से खेल रही होती है। और उसके बाद हेगा जो है वो किंग तक पहुंचता है। हेगा यानी वही messenger, and he pulls the footstep out. वो वो क्या करता है, खाना निकालता है किसमें से, उसे बैग में से, और बैग में से जो खाना निकलते हैं वो जो एलिस गेम खेल रही है ना जिसमें एच एच से बोल रही है, उसी के नाम से मिलते जुलते खाने होते हैं। तो हेगा जो कोई जरूरी नहीं है ये ध्यान रखना, ठीक है, खाना किससे मिलता है, एच क्या है, कोई जरूरत नहीं है। तो Haigha shares that the lion and the unicorn are fighting. Haigha messenger है तो मैसेज लेके आता है कि लायन और यूनिकॉर्न लड़ रहे हैं, और लड़ किस लिए रहे हैं वो देखो ये चीज इंटरेस्टिंग है, वो लड़ किस लिए रहे हैं, व्हाइट किंग के क्राउन के लिए, राजा कौन बनेगा थ्रू the. अब देखो ये जो कौन है, ये जो लायन है और जो यूनिकॉर्न है, ये हमारे चेस के फिगर है। जैसे हम जब चेस खेलते हैं तो किसी को हम कहते हैं हाथी कहते हैं, किसी को ऊंट कहते हैं, कई जगह आपने सुना होगा किसी को ऊंट कह देते हैं, किसी को हाथी कह देते हैं। तो ऐसे इनमें क्या है, एक लायन है एक यूनिकॉर्न है, वो आपस में लड़ रहे होते हैं। The winner won't get his crown, तो वो बात करते हैं कि नहीं इसको क्राउन नहीं मिलने वाला। क्राउन क्यों नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये उस रास्ते पे है ही नहीं। चेस का एक बेसिक रूल आपको पता होगा, आप उसी रास्ते पे अगर मूव कर रहे हो, अगर आप उस स्लॉट पे पहुंचे, क्वीन के स्लॉट पे पहुंचोगे, तभी आपको जो है वो पॉन को या जो भी वहां पहुंचेगा वो उस पोजीशन को अटेन कर लेगा। कहने का मतलब तो सिंपल कह देता है इनमें से कोई कुछ नहीं बनने वाला। And about the fighting the lion, the unicorn and the brown and the white bread that stopped the fight. And उसके बाद कहते हैं कि ठीक है, the brown and the white bread that stop the fight, है ना, ब्राउन ब्रेड और वाइट ब्रेड कहीं ना कहीं खाने के लालच में उनकी लड़ाई छूट गई। They join other messenger, बाकी मैसेंजर के साथ जुड़ते हैं, जैसे हाथा भी कह सकते हो। And the creatures that fight stops, और कई सारे लोगों का ने आके उनकी लड़ाई को छुड़वाया। The unicorn is shocked to see Alice. अब यूनिकॉर्न ने एलिस को देख के बहुत ज्यादा वो बोला अरे ये क्या है। As he thought the children were just a fabulous monster, क्योंकि उसने कहीं ना कहीं सुना होता बच्चे जो होते हैं, छोटे बच्चे, वो एक शैतान के रूप होते हैं, पर वो देखता नहीं ये तो बच्चे से ही है, पर ये शैतान तो है नहीं। He shout for the plum cake as the lion joins the group. उसके बाद कहता है नहीं नहीं मुझे केक चाहिए, मुझे केक चाहिए। अब एकदम से शेर भी आके उस ग्रुप को ज्वाइन कर लेता है, ये कैसे केक मांग रहा है, मुझे भी चाहिए। The lion task, अब लॉयन टास्क देता है एलिस को, एलिस एक काम करो, तुम दिमाग वाली है, तुम केक को काटो। अब जैसे केक को काटने की बारी आई, यहाँ पे सब कुछ जो है मैंने बोला था पहले से ही उल्टा चलता है। तो एलिस केक नहीं काट पा रही, क्योंकि पहले केक को पास रखना होगा, फिर केक को खाएंगे, फिर केक को काटेंगे, कुछ इस तरह की दुनिया है। तो यूनिकॉर्न बताता है एलिस को, एक काम करो, इस केक को सबके पास सर्कुलेट करो, घुमाओ, अपने आप 3-4 पीसेस में टूट जाएगा और हम सब खा लेंगे, काम खत्म। तो ऐसे ही हो जाता है, लाउड बहुत ज़्यादा ड्रम बजने लग जाते हैं, इतने में बहुत ज़्यादा नॉइस इकट्ठा होता है, और एलिस जो है वो फिर एक छलांग लगाती है और उसके बाद वो उस नॉइस से पक जाती है, वो इस वजह से वो छलांग लगाती है और एक ब्रुक और क्रॉस हो जाता है और एलिस अब आ जाती है नेक्स्ट स्क्वायर में। When the things are quiet again, the Red Knight rides up to the Alice prisoner and the White King appears.
तो यहाँ पे अब एक तरह से लड़ाई होगी, किसकी होगी? रेड नाइट और व्हाइट नाइट की, है ना। दोनों के नाइट अब लड़ रहे हैं आपस में, किंग नहीं लड़ रहे, दोबारा सुनो, नाइट लड़ रहे हैं, ठीक है। तो रेड नाइट और <clears throat> जो व्हाइट नाइट है वो आपस में लड़ते हैं और व्हाइट नाइट जो है फाइनली रेड नाइट को हरा देता है, पर हराने के लिए कई बार वो नीचे गिरते हैं दोनों के दोनों, बहुत बारी वो गिरते हैं, फिर किसी तरह से व्हाइट नाइट रेड नाइट को हरा देता है। फिर व्हाइट नाइट जो है वो एलिस को कहता है मैं तुम्हें 8 स्क्वायर तक लेके जाता हूँ, 8वें स्क्वायर तक लेके जाता हूँ। As they walk the knight falls off many time, कई बारी वो नाइट गिरता है <clears throat> जब वो उसे 8 स्क्वायर में लेके जा रहा होता है, सॉरी, तो जब वो उसे 8 स्क्वायर में लेके जा रहा होता है तो वो कई बारी उसके पहले वो गिर जाता है नीचे। वो गिरता क्यों है? क्योंकि वो उसे बार बार ही बताता है लव ऑफ इन्वेंटिंग, वो कितना बड़ा इन्वेंटर है, उसे अलग अलग चीज़ इन्वेंट करने का कितना शौक है, ऐसी ऐसी बातें उसे बताता है। At the edge of the square he tells her a poem about the meeting a man sitting on a gate. जब वो एंड पे पहुंचता है तो बताता है, मैंने एक पोएम के बारे में बताता है, मेरे को एक पोएम पता है, एक आदमी जो कि गेट के पास बैठा हुआ है और उसके बारे में उसे कोई पोएम बताई होगी, वो पोएम बताता है। इतना हमें सच में इस पूरे वर्क में इतना डीप में नहीं बता रखा कि क्या है पोएम क्या नहीं है, बस सिंपल एक पोएम के बारे में बताता है, उसके बाद वो चला जाता है। एलिस उसके बाद अब 8 स्क्वायर में मूव कर जाती है, realise there is a big crown on head. अब उसके सर के ऊपर एक बहुत बड़ा ताज जो है वो रखा होता है। इसके बाद फाइनली क्या होता है, Alice is thrilled to be a queen. अब एलिस जो है वो क्वीन बन चुकी है, आपको पीछे वाले स्लाइड में दिख गया होगा कि एलिस क्वीन बन चुकी है, उसके सर के ऊपर क्राउन है। She practices walking in the crown but finds it difficult. अब वो कोशिश कर रही है कि किस तरह से क्वीन जैसे चलती है मैं वैसे चल के दिखाऊं। The red queen and the white queen appears. अब एकदम से रेड क्वीन और व्हाइट क्वीन आ गई, क्योंकि व्हाइट क्वीन ने उसका साथ दिया था और फाइनली वो रेड क्वीन बन चुकी है। अब दोनों आ गई एंड then invite, एक दूसरे को इनवाइट कर रही है, रेड क्वीन व्हाइट क्वीन को इनवाइट कर रही है और व्हाइट क्वीन रेड क्वीन को इनवाइट कर रही है। पर पार्टी जो है वो किसको देनी है? एलिस को। तो एलिस कहती है ये तो बड़ा बकवास वाली बात होगी, पार्टी मेरे को देनी है और ये तुम आपस में एक दूसरे को इनवाइट कर रहे हो, ये क्या मतलब है? फिर एकदम से क्या होता है, they begin to give the Alice riddle. वो एलिस को एक पजल देते हैं and Alice think that the riddle were nonsense. Alice को लगता है ये फालतू की चीज दी जा रही है। When the white queen begins to yawn, एकदम से व्हाइट क्वीन जो है वो चिंगाड़ती है और जो रेड क्वीन जो है वो एलिस को कहती है कि देखो व्हाइट क्वीन जो है वो रो रही है एक तरह से, तुम एक काम करो, एलिस को कहती है कि एक कुछ लुलैबी गाओ। लुलैबी का मतलब क्या होता है? लोरी टाइप के ना, कुछ ऐसा गाओ जिससे कि उन्हें नींद आ जाए। Both the queens fall asleep, पर वो गाती है तो दोनों के दोनों ही सो जाते हैं। Their snoring turns into a song, वो जो खराटे ले रहे हैं एक तरह से वो गाने में बदल जाता है। And Alice find herself in the front of a doorway that reads Queen Alice. और एकदम से वो अपने आप को एक जगह देखती है जहाँ पे डोर उसके ऊपर लिखा हुआ है Queen Alice, and she can't figure out how get inside. अब उसको पता नहीं चल रहा था मैं अंदर कैसे जाऊँ। तो यहाँ पे सिंपल मतलब ये है कि एलिस अब क्वीन बन चुकी है और रेड एंड व्हाइट क्वीन आ जाती हैं, वो एक दूसरे को इनवाइट कर रही होती हैं कि तुम पार्टी में। एलिस को लगता है बकवास है, फिर वो एलिस को रिडल देते हैं। फिर इतने में व्हाइट क्वीन जो है रोने लग जाती है, रेड क्वीन कहती है व्हाइट क्वीन को चुप करवाओ, लीला भी सुनाओ, लीला भी सुनाते सुनाते दोनों सो जाती हैं। और उसके बाद क्या होता है, एलिस अपने आप को एक रूम, एक फाइनली एक उसके बाहर देखती है अपने आप को, और उसके ऊपर क्या लिखा हुआ होता है, एक डोर के बाहर देखती है अपने आप को, एक महल से के बाहर, उसमें लिखा होता है the queen Alice, पर अंदर कैसे जाए किसी को नहीं पता, उसको पता ही नहीं होता। Creature tells Alice that they are not letting anyone else. अब क्रीचर एक बताता है कि वो किसी और, मतलब बाहर एक तरह का क्रीचर होता है, वो एलिस को कहता है कोई और अंदर ना जाए। An old frog tells Alice to be stop pestering the door. अब ओल्ड फ्रॉग, एक बूढ़ा मेंढक बैठा हुआ है वहां पे, वो कहता है एलिस को स्टॉप पेस्टरिंग the door. अब ज़्यादा पेस्टरिंग का मतलब कहता है बाहर ज़्यादा दुखी नहीं करना दरवाजे को, ज़्यादा दरवाजे को मत पीटो वीटो जो भी है। The door flies open and the Alice steps. अब डोर अपने आप खुल जाता है, एलिस उसके अंदर जाती है। एक वेटर आता है, वो मटन लेके आता है एलिस के लिए, and then takes it away, वापस ले जाता है। उसके बाद रेड क्वीन आती है। Explain the Alice that can't eat food that's being introduced to her. A waiter brings, उसके वो कहती है कि नहीं नहीं एलिस ये नहीं खाती, ले जाओ, रेड क्वीन कहती है। फिर एक वेटर आता है, पुडिंग लेके आता है। एलिस क्या करती है, उसे काटती है। कि Alice cuts into it after and being introduced. तो पहले मैंने बोला था पूरी दुनिया उल्टी है, तो पहले लेके आके काटना है या पहले काटना है फिर खाना है, तो पहले काट के फिर वो करेंगे ना, तो यहाँ पहले लेके आएंगे फिर ऐसे, मतलब कि सारा उल्टा है, इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देना, सिंपल सी बात है। एक वेटर आता है पुडिंग लेके। And the pudding scold Alice that the Red Queen tells Alice to make a speech. अब जो पुडिंग है, वो पुडिंग एक तरह का मतलब खीर कह सकते हो, या बाहर एक बढ़िया सा कुछ है ना जिसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह कुछ हो, तो ऐसा पुडिंग उसे कहते हैं। पुडिंग जो है वो डांट रही होती है एलिस को कि ऐसे नहीं खाना मुझे, पहले इससे पहले एक स्पीच देना होता है, जैसे क्वीन एक स्पीच देती है वैसे। Alice compile and says more of the poetry, ज़्यादा से ज़्यादा वो पोएट्री सुनाती है। And she is heard today that has been about the fish and also about बकवास। The White Queen recites a riddle about the fish. White Queen दोबारा एक रिडल रखती है, एक पजल रखती है फिश के बारे में। And replied the Alice ponder the riddles. अब एलिस जो है वो सोचती रहती है इस रिडल का सॉल्यूशन कैसे दे। Things begin to change rapidly, एकदम से सब कुछ पलट जाता है। Table setting turn into the birds, वो जो पूरा टेबल है वो पक्षियों में बदल जाता है। जो गेस्ट हैं वो एकदम से फूड में एक तरह से गजल हो जाते हैं, यानी गायब से लगते हैं, ऐसा लगता है कि फूड में बदल गए वो। Alice sees the Red Queen face, Alice Red Queen face को देखती है और उसके बाद then sees the queen on the floor, उसके बाद देखती है वो क्वीन जो है फ्लोर में गिर गई। And she is the size of the doll, वो डॉल में बदल गई। And she begins to shake the queen. अब वो क्वीन को उठाती है, इतने में उसे पता चलता है कि वो उसने अपने हाथ में किटी को पकड़ रखा है, यानी वापस वो दोबारा वहीं आ गई मिरर के सामने किटी को पकड़े हुए। Alice happily recounts her dream to her cats and suggests that the snowdrop became the white queen and the kitty became the red queen. Alice को लगता है सब मेरा सिर्फ एक वहम था, एक सपना था ये, और एलिस को लगता है कि जो ड्रीम था मेरे बिल्लियों के बारे में, suggest that the snowdrop became the white queen, ऐसा लगा कि जो स्नोड्रॉप है वो व्हाइट क्वीन है और जो किटी है वो रेड क्वीन है।
ठीक है। And then wonders if the dream was her own dream and if she really was in the Red King's dream. और उसे एंड में वही बात दिमाग में घूमती है कि वही जो एक तो बात ट्विंडल ट्विंडलम ने जो कहा था कि तुम सपने में नहीं हो बल्कि तुम किसी और दूसरे के सपने में, ये मैंने एक्सप्लेन किया था और इसको मैंने आपको टेक्नोलॉजी से भी कनेक्ट करके बताया था कि प्री प्रोग्राम्ड वर्जन, और इसके साथ साथ मैंने आपको इस कंसेप्ट को अद्वैत कंसेप्ट से भी कंपेयर करा था इसी वीडियो के बीच में, वो समझ आ गया होगा। तो फाइनली दोबारा वो अपने आप को मिरर के सामने देखती है और यहीं पे ये पूरी कहानी खत्म होती है। काफ़ी कंफ्यूजन है इसमें क्योंकि मैंने बार बार ही बोला इमेजिनेटिव है, यूटोपिक है, और इसमें ऊपर नीचे ऊपर नीचे काफ़ी कनेक्शन है, जो बीच में जो है एक तरह से ऐसा लगता है लैप्स बहुत ज़्यादा है और एकदम और कोई रीज़न नहीं है ना बिहाइंड, क्योंकि रीज़न इसलिए नहीं है क्योंकि जब ऐसे मिथिकल राइटिंग लिखी जाती है एक तरह से, या फिर ऐसे कोई फेरी टेल टाइप की राइटिंग लिखी जाती है कहानियाँ, तो इन कहानियों में कोई रीज़न नहीं होता कि वो एक से दूसरे में कैसे गई, या फिर वो आप इस पर क्वेश्चन नहीं उठा सकते कि कैसे कोई चेस के बोर्ड पे चल सकता है, कैसे कोई क्वीन बन सकता है, कैसे कोई उससे बात कर सकता है, क्योंकि ये टेल्स है, फेरी टेल है। अब फेरी टेल में कोई इस तरह का रीजनेबल क्वेश्चन नहीं और कोई इसका रीजनेबल आंसर नहीं। तो जैसे वो बोल रहे हैं वैसे समझो, क्योंकि जिस तरह से इन राइटर के पास पूरी पावर होती है इसमें चीज़ों को घुमाने के लिए। तो यहाँ पे ये पूरी कहानी ख़त्म हो जाती है। अब इससे रिगार्डिंग जो जो कंसेप्ट है वो मैं आपको समझाऊंगा, उसे देखना बहुत ज़रूरी है। तो कंसेप्ट्स पे जैसे चलते हैं, देखो यहाँ पे पूरा कंसेप्ट्स लिखा हुआ है, अब देखते हैं इसमें क्या क्या है। अब आएगा हमारा है ना असली काम कि हमें क्या करना है, कैसे समझना है और आंसर राइटिंग में किन किन कंसेप्ट को उठाना है। तो फर्स्ट थिंग देखो, Alice adventure in the Wonderland the Carroll has indigenously और ingeniously inserted a series of entertaining problems and trick रखे गए हैं इसे। बिल्कुल सही बात है, हर टाइम पे आपको हर स्क्वायर में आपको ऐसा लगता है कि पहले एक प्रॉब्लम है और कोई ना कोई ट्रिक है उसको रिजॉल्व करने के लिए। Through the looking glass को पब्लिश किया गया था 1871 में, पहले मैंने बता दिया, ये आपको सब कुछ इसमें बता रखा है। वैसे अनकॉन्शियस सबकॉन्शियस का एक कंसेप्ट है, देखो तीन, जैसे ये अनकॉन्शियस है, ये सबकॉन्शियस और ये कॉन्शियस है। कॉन्शियस का मतलब जो हमें एग्जैक्टली दिख रहा है, जो अभी आंखें खोल के देख रहे हैं, जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ और आप देख रहे हो उस समय। सबकॉन्शियस का मतलब जो कि एक बीच का पार्ट है, it's also called the censor. ये जो सबकॉन्शियस माइंड है ये अनकॉन्शियस को कॉन्शियस में मूव होने से एक तरह से डिसाइड करती है, एज एन फिल्टर का काम करती है। जैसे अनकॉन्शियस माइंड में आपके कोई चीज़ है, जब वो कुछ ज़्यादा ही वो आपको इवोक करे तो आपके कॉन्शियस माइंड में आ जाता है, फिर आप वैसे ही करने लग जाते हो। तो ये जो बीच में it's an layer, एक लेयर का काम करती है और अनकॉन्शियस माइंड। तो इसमें देखो ये सिगमंड फ्रायड का कंसेप्ट और जो अनकॉन्शियस और ड्रीम थ्योरी जो है, लकान की ड्रीम थ्योरी, ऐसे ऐसे कंसेप्ट को यूज़ किया गया है इसमें। तो आपको सिर्फ ये लिखना है कि साइकोलॉजी का कंसेप्ट यूज़ किया है, एक साइकोलॉजी का किस तरह से कंसेप्ट होता है वो पूरा इसमें ड्रैग किया गया, पूरा डिप है ये पूरी राइटिंग उसी में कि अनकॉन्शियस फ्रेम में क्या था कि ऐसा लग रहा था कि जो सेंट्रल कैरेक्टर को एलिस को जो उसने देखा वो सबको झूठ है, एक पल लग रहा था झूठ है कि कहीं ना कहीं वो अनकॉन्शियस माइंड में, यानी जो आंखें बंद करके जो हमारे दिमाग के अंदर इमेजिनेशन होती है, that is unconscious mind.
पर फिर भी कहीं ना कहीं वो अनकॉन्शियस माइंड सबकॉन्शियस को इवोक कर रही है कि बीच में जो सेंसर है वो सेंसर इस तरह से मूव हो रहा है कि वो कॉन्शियस में लेके जा रहा है अनकॉन्शियस को, कि सब कुछ लग रहा है कि इमेजिनेशन होने के बावजूद भी it's also the part of reality, ऐसा लग रहा है कि सब कुछ रियल में हो रहा हो। तो यही इसका कंसेप्ट है, यानी साइको फ्रेम पे पूरी तरह से इसको पूरी तरह से ड्रैग किया गया है। अगर मैं कहूँ तो एक साइको फ्रेम रखा गया है Alice in adventure in Wonderland में, और वो ही इसका बैकग्राउंड भी है। That's also create the spine of the whole story और the writing. तो अगर मैं बात करूँ तो इस पूरे इसके पीछे जो स्टोरी लाइन है और जो इसके ऊपर पूरा जो कंसेप्ट डिफाइन है, जो इसमें स्पाइन का काम कर रही है, वो पूरा स्पाइन का concept unconscious and conscious mind का फ्रेम आउट है। अभी क्या है, which dreamed it and the Alice not sure about all the thing that happened to her in the looking glass. तो जो ग्लास के उस तरफ देख रही है, तो मैंने बोलता लिटरल इन्वर्जन कंसेप्ट है। एंड लिटरली the metaphor बहुत ज़्यादा यूज़ हुए हैं, पान को यूज़ किया गया, यानी एक प्यादा की तरह अपने आप को एलिस ने रखा था पूरे स्क्वायर बोर्ड में, फिर एंड में देखो वो किस में कन्वर्ट हो जाती है वो। The fact that someone else in the enemy, ये जो कंसेप्ट है कि ऐसा लग रहा था कि वो किसी एनिमी यानी रेड किंग के सपने में आ रही थी वो। तो ये मैंने कई बार आपको बताया, इस कंसेप्ट को मैंने कंपेयर भी किया अलग अलग चीज़ से। But that one may be forced into the unpalatable roles by the other and the play of the fantasy through the looking glass is certainly the more somber, sometimes the more nightmarish. ऐसा लगता है कहीं ना कहीं सपना हो, unconscious mind हो, and this all these things are not real. ऐसा लगता है कभी real in it's all the part of the imagination, सब imagination and the unconscious world, ये सब कहते हैं। अब देखो स्टार्टिंग में भी मैंने आपको बताया था, इसमें कुछ कंसेप्ट्स बताए थे मैंने, जैसे कि इसमें क्यूबिज्म बताया था एक मैंने आपको। क्यूबिज्म की राइटिंग तो है भाई, ये बिल्कुल क्यूबिज्म राइटिंग है क्योंकि थर्ड डायमेंशन वे में लिखी गई है। तो आर्ट से ये लिटरेचर में मूव हुआ है, और जो क्यूबिक वर्ल्ड का मतलब क्या होता है, दो डायमेंशन से एक तीसरा डायमेंशन और निकला है। This third dimension makes the writing a different writing, एक तरह से डिफरेंट राइटिंग है, बार बार सोचने पे मजबूर करती है कि क्या है और क्या नहीं है। उसके बाद सरियल एटीट्यूड, इस पूरी राइटिंग में सरियल कंसेप्ट को देखा गया है। अब सरियल कंसेप्ट का बहुत बड़ा गेम है इसमें। सरियलिज्म मैंने बोला था अनकॉन्शियस माइंड को फ्रेम आउट करना, अनकॉन्शियस माइंड को बिल्कुल, अब कोई अगर अपने अनकॉन्शियस माइंड को दिखा रहा हो, समझा रहा हो, और उसके बाद हमारे आगे जो बोल्ड क्वेश्चन आता है related to that unconscious mind कि क्या ये चीज़ सही है कि नहीं। कई बार आप सपना देखते हो, कईयों को ऐसा लगता है कि जो उन्होंने लाइफ में देखा है, जो आप देख रहे हैं वो पहले कभी देख रखा होता है। तो यानी अनकॉन्शियस माइंड का कंसेप्ट है। कई बारी जो हम जो भी चीज़ कर रहे होते हैं या कई बारी हमें लगता है कि ये चीज़ सच में हुई है, तो अनकॉन्शियस माइंड का एक रियल प्रेजेंटेशन, एक रियल प्रेजेंस वो इसमें देखने को मिल रहा है। This is called surrealism. Surrealism एक एज I थी और एक 1950s, 60s, 70s and 80s, तो 1950s, 60s से इसका काफ़ी दौर चला था, जिसमें कि अनकॉन्शियस माइंड को राइटर पेंटिंग के थ्रू या फिर किसी राइटिंग के फॉर्म में प्रेजेंट करता है। और इस पूरे में एलिस का एक कैरेक्टर है जिसका अनकॉन्शियस माइंड इतना स्ट्रांग दिखाया गया है और उसको प्रेजेंट किया। मैंने बोला था ये जो A nonsense way of presenting the writing, इसे nonsense way of presenting writing भी कहते हैं। कौन कहते हैं ये? डेडाइस्टिक। अब डेडाइज्म क्या होता है? डेडाइज्म एक और मूवमेंट था जो कि ये मानता था this all this type of the writing is real an example of the nonsense writing. तो ऐसे जो राइटिंग होते हैं नॉनसेंस राइटिंग है, इसके अगेंस्ट एक कंसेप्ट निकल के आया था, the concept, उस कंसेप्ट को कहते हैं डेडाइज्म, जो मानती नहीं है कि ये सब nonsense way of writing is also a good way of the writing, ये सब कुछ बकवास है। तो डेडाइज्म अगेंस्ट था, सरियलिज्म इसके फेवर में था। क्यूबिज्म का मतलब क्या है? Third dimension way of writing. उसके बाद क्या था, generally the fun filled the dream like qualities that the Alice the book often about the horror the looking glass certainly the frustration it appears now the 6th year after the Wonderland the Carroll जजेस the prospects of the freedom in society far more the pessimistically. कहीं ना कहीं देखो, अगर हम फेमिनिस्ट कोई भी राइटिंग हो, अगर उसमें फीमेल एज एन कैरेक्टर हो तो फेमिनिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से पक्का देखना होता है राइटिंग को। अब फेमिनिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो ये पूरी तरह से एक तरह से this is again here the presenting the voice, a true voice of the female, a liberal voice of the female. एक लिबरल वॉइस देखने को मिलता है फीमेल, क्योंकि it's again example of the feministic writing. Female को यहाँ पे पावरफुल दिखाया गया है, प्रोफाउंड दिखाया गया। देखो अगर वो बनवाना चाहते तो मेल कैरेक्टर उठा के और उसे किंग बनवा सकते थे, बट नहीं, यहाँ पे एक जो कैरेक्टर है वो फीमेल उठाई गई है, उसके बोल्ड डिसीजंस, कितना अच्छा उसने डिसीजन लिया है और किस तरह से उसके अंदर वो सब कुछ करने का, यानी अपने गोल के प्रति, जैसे उसने अपने उसमें हर एक स्क्वायर में एक ऑब्जेक्टिव सेट किया और इसी छोटी छोटी ऑब्जेक्टिव 1, ऑब्जेक्टिव 2, ऐसे 8 ऑब्जेक्टिव ने उसे लीड कर दिया टुवर्ड्स the M, और उस एम पे पहुंचने वाली एक फीमेल है। तो again the example of the great feministic writing. तो ये फेमिनिस्टिक राइटिंग है, फीमेल वॉइस है। और विक्टोरियन एज में दोबारा एक बात समझना है, this again example of the Victorian age writing, 1871 ऐसे ऐसे राइटिंग लिखी गई है। तो विक्टोरियन एज की जो राइटिंग है, अब 1859 में हम सबको पता था डार्विन आया था, डार्विन की थी थ्योरी ऑफ सर्वाइवल मैंने कई बार बताया। अब डार्विन की थ्योरी के बाद कि हम सारे जो एनिमल है हम सिर्फ सर्वाइवल के लिए जिंदा रहते हैं, सर्वाइवल के लिए हम सिर्फ लाइफ को जीते हैं, जो पावरफुल है वो अपनी लाइफ को लीड करेगा, यही था Darwinian theory of survival, survival for the fittest. तो विक्टोरियन एज में फीमेल को एज एन लिबरल वॉइस दिया गया। ये राइटिंग बहुत अच्छे से प्रेजेंट करती है कि अकेला मूव करना, उसके बाद कैरेक्टर का स्टार्टिंग से लेके एंड तक पहुंचना और कोई भी रेप वेप ऐसे कोई इंसिडेंट को नहीं दिखाना, एक आउटर वर्ल्ड में जाके वहां से जीत के एज एन क्वीन बनना, और कहीं ना कहीं जो मेल कैरेक्टर है वो सब्जुगेटेड दिखाए गए हैं to that of the female character. तो कहीं भी आप पेट्रियार्की और मेल डोमिनेंस का कंसेप्ट देखने को ही नहीं मिलता।
तो कैरोल की यहाँ तारीफ की जा सकती है, एक स्टॉन्च फेमिनिस्टिक वॉइस को प्रेजेंट किया है। This is again another way of the showing. हम दूसरे तरीके से यहाँ पे कह सकते हैं कि हाँ भाई एक फीमेल को वैल्यू दी गई है और एक तरह से यस वुमेन एम्पावरमेंट का कंसेप्ट इसमें देखने को साफ मिलता है। सोसाइटी के अलग अलग कंसेप्ट को मूव करा गया है और फीमेल को इतना ज़्यादा पावरफुल दिखाया गया है कि एंड में जो विनिंग क्राउन है वो फीमेल के सर के ऊपर है। तो and with the mathematical precision, maths का बहुत अच्छा कंसेप्ट यूज़ किया गया। मैंने बोला था कि चेस को यूज़ किया और चेस को एज एन सोसाइटी के फॉर्म में प्रेजेंट किया गया with the rules and the regulation. जो कैरेक्टर्स उठाए गए हैं वो सब भी चेस के कैरेक्टर हैं, जैसे कि हॉर्स आपने देखने को मिला इसमें, बाकी लॉयन वॉयन सब कुछ आपको देखने को मिलता है इसमें। तो एक प्रॉपर एक पूरा जो सेटअप रखा गया है वो सारे rules and the protocols of society को मैनेज करते हुए रखा गया है। Roger Henkel comments, a deterministic impulse underlying the looking glass dream. Indeed, it ends with the suggestion that we are all the part of the dream of a godlike red king whose own unconscious wishes predetermined our life. तो कहीं दिखाया God like character, red king को कहीं ना कहीं गॉड लाइक कैरेक्टर दिखाया गया कि वो इतना पावरफुल कैरेक्टर है कि उसके अनकॉन्शियस माइंड से ये पूरा वर्ल्ड डिजाइन था। जैसे कि मान लो हम सब जो कैरेक्टर हैं, हम सब कैरेक्टर एक फेक कैरेक्टर है और हम सब जो है, आज मैं पढ़ा रहा हूँ, आप पढ़ रहे हो, ये सब कुछ एक प्री प्रोग्राम्ड वर्जन है, किसी के सपने में हम जिंदा हैं और जैसे ही अगर वो आंखें खोलता है, अगर वो कॉन्शियस पे चला जाता है तो हमारी वो एक तरह से ये सारी दुनिया खत्म हो जाती है। तो हम एक सिंपल एक फ्रेम है किसी के सपने का, कोई वहां पे 5 मिनट सो रहा है और पता होगा आपको थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के हिसाब से कि 200 साल जो हैं बाहर, जैसे कि 200 साल बीत जाते हैं धरती के, अगर 5 मिनट के लिए भी हम टाइम ट्रेवल करने के लिए निकले तो ऐसा कुछ क्लेम है। तो वही वाली बात है कि कोई दूसरी दुनिया में हम सिर्फ उसका एक सपना है, इस तरह के साइंस के कोर कंसेप्ट को <coughs> सॉरी साइंस के कंसेप्ट को यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से रखा हुआ, जहाँ पे थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी से लेके टाइम लैब को लेके इतने बड़े बड़े कंसेप्ट को उठाएगा, वेलोसिटी और इन सब कंसेप्ट को बहुत अच्छी तरह से डिप करके एकदम बहुत शानदार तरीके से रखा गया। तो साइंटिफिक राइटिंग है, एक्सेलेंट साइंटिफिक राइटिंग। ये सब मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जिस तरह से क्वेश्चन आएगा आपको उसी तरह से उसके आंसर को हिट करना है। Humpty Dumpty questions her closely about the age and the dwells the possibility of the death and adult world is far from the attractive and the king and the queens appear to testify. Carroll's own description of the personality indicates that he intended to make them so quite deliberately. बहुत अच्छी तरह से किंग एंड क्वीन को रखा गया है। ऐसा नहीं है कि क्वीन बनने के बाद एलिस क्वीन कैसे बन सकती है। अगर एलिस के अंदर वो क्वालिटी है टू बिकम अ क्वीन, वो खुद लड़के आई है तो yes that she is a part of a queen, ठीक है, she holds the position of the queen. तो हाँ भाई वो क्वीन का एक ओहदा रखती है, उसको वो पोजीशन मिलती है, ना कि एक हेरिडिटरी फॉर्मेशन है वहाँ पे कि उसकी जो वो है तो जैसे राजा है तो उसका बेटा ही राजा बनेगा, इस तरह का जो हमारे पास जो कोहेरेंट फ्रेम होता है, एक हायरार्किकल फ्रेम है, उस सबको यहाँ पे इग्नोर करके डेमोक्रेटिक एसेंस भी दिखाया गया है और उसके बाद सेलेक्ट किया है सभी ने भाई उसे कि वो सच में उस चीज़ के लिए वो बनी हुई है। तो ये कंसेप्ट भी देखने को मिलता है पॉलिटिकल वाइज अगर हम इसको देखने की कोशिश करें तो राइटिंग को। The Red Queen I pictured as about the fury and about the passion that could make the calm and the concentrated essence of the all governance, and the White Queen seemed to my dreaming fancy gentle, stupid, fat, pale. Towards the end of the book, the White Knight, who seems to be definitely resemble the Carroll himself. तो White Knight को एंड में जो प्रेजेंट किया गया वो ऐसा लगता है कि कैरल ने अपने आप को कहीं ना कहीं खुद ही प्रेजेंट करने की कोशिश की है himself. And the invents for the Alice and nonsense words about pathetically aged man who is distracted with his woe. तो कहीं ना कहीं अब अगर वैसे तो कोई पूछेगा नहीं कि किसने किसको किस वे में प्रेजेंट किया, बस यहाँ पे लिख दिया कि ठीक है भाई कैरोल को जो है, जो Lewis Carroll है उसको एक तरह से व्हाइट नाइट के फॉर्म में दिखाया गया है। तो व्हाइट नाइट और कैरोल को कंपेयर किया गया है इसमें। तो कैरोल को डर था कि जैसे वो बूढ़ा होगा तो उसके जो अपने फ्रेंड है वो उससे दूर हो जाएंगे। एक तरह का ये सब हमें भी लगता है कि आगे जाके जब हम बूढ़े होंगे तो कुछ हमारे अपने जो हैं वो पीछे रह जाएंगे या लाइफ में ऐसा कुछ होता है, तो वो सारे कंसर्न इन फिलोसॉफिकल वे। यहाँ पे फिलोसॉफिकल कंसेप्ट को बिल्कुल अच्छी तरह से प्रेजेंट किया है। तो फिलोसॉफिकल यानी नोस्टैल्जिकल एसेंस दिखाया गया है कि किस तरह से लाइफ में हम आगे चलते रहते हैं, कुछ अपने हमारे जो पीछे रह जाते हैं, चाहे वो डेथ उसकी वजह हो या फिर ऐसे ही रह जाते हैं पीछे। तो चाइल्ड एज एंड फ्रेंड वो सारे पीछे रह जाते हैं। तो इसी तरह से ओल्ड एज को लेके इसके अंदर कैरल को काफ़ी अजीब लगता था ओल्ड एज को लेके। The Red Queen is the principal authority figure in the book. Red Queen को एक प्रिंसिपल ओहदा दिया गया है। She stands not for just the concentrated essence for all the governance. Starting से दिखाया गया है कि वो एक पावरफुल है, एक विक्टोरियन इंग्लैंड को प्रेजेंट किया गया है। यस, वो पावर होल्ड करती है। तो रेड क्वीन जो है वो रिप्रेजेंट कर रही है the Queen Victoria. The despite the dark humour which he treats some of the character and the Tweedledum and the Tweedledee for instance, who may metaphorically represent such grave matter of the fratricide and the contradiction in the human nature, meaningless power struggle, war, political controversy. ये सारा कुछ जो दिखाया है ट्विंडल डी और ट्विंडलडम ने, उनकी बातों से ये साफ दिख रहा था कि मेटाफर जैसे फ्रेट्रीसाइड यानी हम आपस में एक दूसरे को ही मार रहे हैं, भाइयों को ही मार रहे हैं हम, and the contradiction in the human nature, आपस में वो दोनों लड़ रहे हैं और वो कि right to left and left to right कहाँ जाना है, पर ये राइट लेफ्ट का मामला नहीं है कि किस तरह से पोस्ट कॉलोनियल वर्ल्ड में यानी आज़ादी के बाद जब देखा, जब ब्रिटेन ने सबको कॉलोनी में बदल दिया, उसके बाद की जब दुनिया थी सब अपने अपने डायरेक्शन थे सबके। पोस्ट मॉडर्न वर्ल्ड यानी मॉडर्निज्म के बाद की जो दुनिया थी, आज हर कोई हर किसी का अपना खुद का एक न्यूक्लियस फ्रेम है चीज़ों को समझने के लिए। तो कॉन्ट्रडिक्शन तो होता ही है और यही कॉन्ट्रडिक्शन बाद में बड़े बड़े वॉर में बदल जाती है। जैसा आपने देखा First World War, Second World War is an example of the contradiction. तो meaningless powerful struggle and the power struggle को लेकर लड़ाई होगी, वॉर होगी, पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी होगी। ये ट्विंडलडम और ट्विंडल डी के बेसिस पे इस फिलोसॉफिकल एसेंस को बिल्कुल साफ तौर पे दिखाया गया है। According to Robert Fulmes, the comedy controls for the moment of the potential horror of the battle by putting in a context of the play, asserting that from a certain dispassionate point of view, which we have to power to resume, ridiculing the twin, the Carroll withdraw the dignity from those who make the highest claim to it and but do not deserve it. देखो वो जो ट्विंडल डी और ट्विंडल डम का कंसेप्ट है, बेशक वो एक तरह से कॉमेडी है और ह्यूमर को ऊपर कंट्रोल किया गया। देखो अगर कॉमेडी में आप ह्यूमर को कंट्रोल कर लेते हो तो इसका मतलब आप मॉरलिस्टिक एटीट्यूड को ड्रैग कर रहे हो, आप एक मॉरलिस्टिक एटीट्यूड प्रोवाइड कर रहे हो। तो यानी कहने का मतलब क्या है कि आपने कॉमेडी किया पर उसको इस तरह से किया कि कंट्रोल कर लिया ताकि उससे लोगों को कुछ सीख मिले। तो ऐसे ही लग रहा है ट्विंडल डी और ट्विंडल डम आपस में वो लड़ रहे हैं, पर उनकी बातों में इतनी बातें निकल आई कि वो फिलोसफिकल भी बातें निकल आए, एक तरह से हमें मॉरल लेसन भी देखने को मिलता है। तो उसने ये यहाँ से ये पता चलता है कि जिसकी आवाज़ ऊपर हो, जो हाईएस्ट क्लेम करता है, सिर्फ उसी की चलेगी इस दुनिया में और आने वाली दुनिया में भी। तो एक तरह से प्रीकर्सरिव एटीट्यूड दिखाया गया है, एक यूटोपिक वर्ल्ड कह दो चाहे आप डिस्टोपिक वर्ल्ड कह दो, आने वाला समय जो है वो यूटोपिक हो गया, डिस्टोपिक होगा, पर हाँ उसका प्रीकर्सरिव एटीट्यूड इसमें देखा जा सकता है पहले ही कि आने वाली दुनिया कैसी होगी कैसी नहीं होगी, जो हाईएस्ट क्लेम करेगा वही माना जाएगा। Carroll appears to have perfected the art of diverting into the comedy that which seems threatening, allowing the horror to peep through the laughter of the work generates and the seriousness of the concert is। देखो अगर आप कोई सीरियस राइटिंग लिखते हो तो बहुत कम जाते हैं उसमें, पर आप कॉमेडी से सीरियस अगर तरफ मूव कर रहे हो तो यहाँ पे देखो जो हमारे जो जिनको कॉमेडी पसंद है वो भी आगे मेन स्ट्रीम में वो भी देखने आए हैं ऐसे, साथ साथ जो सीरियस एटीट्यूड रखते हैं वो भी इसे पसंद करेंगे। तो मैक्सिमम आपको मेन स्ट्रीम में मैक्सिमम रीडर्स देखने को मिलेंगे और ये जो रीडर हैं that make again this change in society, वो समझेंगे इन सारे कंसेप्ट को। तो ये इसका one of the important concept. The seriousness of his concern believed the frantic and the comic games, and he deliberately the verbal plays the nonsense versus the full of। देखो जैबरवॉकी नॉनसेंस कंसेप्ट, ये सारे कंसेप्ट सिर्फ दिखाने के हैं, पर रियल मीनिंग इसमें बहुत ज़्यादा, मैं ये कह सकता हूँ कि बहुत ज़्यादा एनाटमी है एक तरह की ये फिलोसफी की और इंजीनियरिंग है, कोर इंजीनियरिंग है फिलोसफी की, साइकोलॉजी की, सारे कंसेप्ट को एक फेरी टेल की वे से प्रेजेंट करना सबके आगे, that's really an outstanding. ठीक है, ये बात को आपको देखना पड़ेगा और समझना भी पड़ेगा। इसके बाद जो है well as multiple layers of the meaning in the language use के कई सारे मीनिंग हो सकते हैं इसके। The poem is a living metaphor, तो कह सकते हैं ये पोएम एक लिविंग मेटाफर है। अब देखो मेटाफर तो आप सबको पता ही होगा, ये फिगर ऑफ स्पीच में तो ये मेटाफर है of the desire of the master craftsman, वो सब बातें इसमें लिखी हुई है। तो एक तरह से जो ये Analysis है और एनालिटिकल फॉर्म है, बाकी तो मैंने मेन मेन जो चीज़ें इसके बीच में मैंने बता दिया और आप एक तरह से ये देख सकते हो इसमें क्या है और क्या नहीं। Exhilarating freedom of the linguistic innovation, एक लिंग्विस्टिक इनोवेशन का एक अच्छा डिज़ाइन देखा गया, स्टाइल एंड डिक्शन में आप इसे ऐड कर सकते हो। जैसे कि ये देखो, ये लिंग्विस्टिक का एग्जाम्पल है जैबरवॉकी। जैबरवॉकी नाम पे एक पोएम भी है, इन्हीं सेम राइटर की सेम नाम से एक पोएम है।
Carroll की पोएम सेम जेबरवॉक नाम से है, पर देखा होगा आपने लिंग्विस्टिक स्टाइल का कैसे यूज़ किया गया, जैसे कि अपोजिट दिखना, लेटरल इन्वर्सन, जैसे साइंस के कंसेप्ट का यूज़ करना, वो सब बातें। इसके बाद देखो then express and hence importance of the Humpty Dumpty section of the book, the tenuous connection between the logic and the language. एक लॉजिक एंड लैंग्वेज का कंसेप्ट हमें देखने को मिलता है थ्रू हम्प्टी एंड डम्प्टी। जैसे कि हम्प्टी डम्प्टी ने क्या बोला एलिस को कि हर एक नाम के पीछे एक मीनिंग होता है और आपके नाम में ऐसा क्या है, तुम्हारे नाम का फायदा है क्या, ऐसा कोई मीनिंग नहीं है। तो लॉजिक एंड लैंग्वेज का एक कनेक्शन देखने को मिलता है। एंड the chess frame कैसे रखा गया, इस पूरी कहानी को चेस पे मूव किया गया, जैसे AL Taylor, ये सब देखो जो क्रिटिक है वो कुछ कुछ बातें बोल रहे हैं, पर हमें ये नहीं ध्यान रखना किस क्रिटिक ने क्या बोला, बस जो क्रिटिक जो कमेंट करते हैं उसके मेन मेन पॉइंट्स को उठा के हम आंसर राइटिंग में जरूर लिख के आ सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा स्कोर काफ़ी अच्छा होता है। तो चेस को मैंने बताया चेस एज एन ग्राउंड क्यों यूज़ किया गया, मॉरल प्रिंसिपल था उसके ऊपर, एक तरह रूल एंड सोसाइटी का एग्जाम्पल है, विक्टोरियन सोसाइटी का एग्जाम्पल है एक तरह से चेस कि कितने रूल्स एंड रेगुलेशन जो थे और कैसे सोशल कोऑर्डिनेशन जो था वो उन सब का एग्जाम्पल है। चेस बोर्ड को एक लाइफ की तरह प्रेजेंट किया गया है, ठीक है। तो ये सब बातें ध्यान रखना है। इसके बाद क्या है, Alice has no idea of the purpose of the game and she is caught up in, उसको आइडिया भी नहीं पता था। The eight square she tries to find out from the two queen whether it is over. देखो बेशक गेम ओवर हो गया पर लास्ट में दो क्वीन दिखाई जाती है इसमें। Towards the end of the tale there is a sense that the Alice is helplessly driven towards the adulthood without any kind of the control over she has headed. ऐसी बातें लिखी हुई है। यानी कैरोल ने एपोकैलिप्टिक विजन दिखाया। देखो एपोकैलिप्टिक का मतलब क्या होता है, आने वाला फ्यूचर जो है वो खतरे में है। तो इस तरह का एक वर्जन दिखाया गया जिसमें कि हमें लग रहा है कि कहीं ना कहीं कुछ बातें जो उसमें लिखी गई है कहानी में और कुछ जो कंसेप्ट्स दिखाए गए हैं उसके थ्रू लगता है कि ये डिस्टॉपिक वे से भी ये मूव कर सकती है ये कहानी। अब डिस्टॉपिक एसेंस क्या है यहाँ पे, ठीक है, अब डिस्टॉपिक फ्रेम किस तरह से रखा गया है वो और समझना है। तो सोशल कोऑर्डिनेट, सोशल जैसे हम कनेक्शन देखते हैं, जैसे मान लो आप ये मिरर है, ये फाइनली बीच में मिरर है, तो सॉरी अब ऐसे ही मिरर बन रहा है भाई, हाँ ठीक है, ये बीच में फाइनली एक मिरर है। तो एक तरफ हमारे पास इस तरफ मान लो आप ये ए है एंड इस तरफ आप मान लो ये बी है, ठीक है, इस तरफ ये बी है। तो वैसे तो ए का ही मुझे अपोजिट फ्रेम में लिखना था तो मैं ऐसे ए लिख दूंगा, यानी लेटरली इन्वर्टेड एक तरह का, पर दोनों देखने में तो सेम ही लग रहे हैं, चलो कोई नहीं। तो लेटरल इन्वर्सन का कंसेप्ट है। देखो जैसे यहाँ पे जो सोसाइटी है, यहाँ पे जो सोसाइटी है हमारी रियल सोसाइटी है जो हमारी है, और वो लेटरली इन्वर्टेड सोसाइटी है। तो हमें इस सोसाइटी को उस लैब में पहुंचाना है, इस तरह के स्लॉट डाउन करना है कि जो एक ऐसी सोसाइटी हो जो कि एक रूल के उस पर चले, यानी जस्टिस फेयर है ना, जैसे कि फेयर होना चाहिए, जस्ट होना चाहिए। तो एक ऐसा कंसेप्ट है, क्योंकि देखो आप खुद कि किस तरह से चेस बोर्ड को रखा गया जो कि सोशल फ्रेम को दिखा रही है कि समाज में कुछ रूल्स एंड कोऑर्डिनेशन होने चाहिए, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेल को ही ये बात हो, तो फेमिनिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से आप ये लिख सकते हो कि फीमेल को भी सेम वो मिलना चाहिए। जैसे कि आप पॉलिटिकल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी देखा होगा आपने कैसे इक्वालिटी का कंसेप्ट है, आर्टिकल 14 रिलेटेड, आर्टिकल 15 भी रिलेटेड है, 19 भी है। तो ऐसे ऐसे करके कि एक इक्वल स्टेटस मिलना चाहिए फीमेल को। तो फेमिनिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से तो society as an expected society इस तरह की होनी चाहिए सोसाइटी जिसमें कि ऐसे कैरेक्टर हों, एक दूसरे की हेल्प करें। और जो मैंने बताया जैसे कि जानवर वानवर जो भी है, आजकल हम किस तरह से नेचर से और जो फ्लोरा एंड फौना के कंसेप्ट से जो दूर होते जा रहे हैं उसके साथ दोबारा हम क्लोज आए। तो इस तरह की सोसाइटी को दिखाया गया कि हम आज उन इन्वर्टेड सोसाइटी से काफ़ी दूर निकल चुके हैं। तो इन्वर्जन एक इस तरह का नहीं है, इन्वर्जन एक इस तरह का है कि real frame through the looking glass की दूसरी साइड है, यानी ओरिजिनल इस तरफ है और हम धीरे धीरे इन्वर्ट होते जा रहे हैं, हम घूमते जा रहे हैं। यानी कहने का मतलब है कि हम जिसको खुद आज बोल रहे हैं कि एक रियल सोसाइटी है, वो एक रियल सोसाइटी नहीं है, वो एक इन्वर्टेड सोसाइटी है, जबकि real society through the looking glass के दूसरी तरफ है। तो ऐसे क्वेश्चन हमारे आगे ये चीज़ रखती है कि आज हम एपोकैलिप्टिक फेज पे मूव कर रहे हैं, एक डिस्टॉपिक वे से मूव कर रहे हैं, जबकि यूटोपिक वर्जन मिरर के दूसरी तरफ है जिसमें एलिस जो है क्वीन बनी है। देखो ये इस वीडियो की खासियत है, कुछ कुछ मैंने अलग अलग कंसेप्ट इसमें और ऐड कर रखे हैं। जैसे कि आप देखो फ्रेडरिक नीत्शे, ठीक है, फ्रेडरिक नीत्शे में से अगर प्रोनाउंस नहीं किया जा रहा तो कोई नहीं, ठीक है, आप समझ रहे हो स्पेलिंग में, बाकी पता नहीं है प्रोनाउंसिएशन में एग्जैक्ट ये क्या था। तो फ्रेडरिक नीत्शे, अब फ्रेडरिक नीत्शे का कंसेप्ट क्या है, आप देखो नीत्शे का कंसेप्ट है, इसके साथ हमारे पास निहिलिस्टिक कंसेप्ट और निहिलिज्म। निहिलिज्म का मतलब क्या होता है, it mean that rejection of all religion, है ना, सभी रिलीजन को जो है फाइनली रिजेक्ट करना। It mean यानी रिलीजियस सुप्रीमेसी को अवॉइड करना। जब आपने देखा होगा इस पूरी कहानी में तो इसमें निहिलिस्टिक कंसेप्ट को बिल्कुल साफ साफ देखा जा सकता है। आपको कभी कुछ Through the looking glass की दूसरी तरफ आपको रिलीजन कंसेप्ट जो है कहीं नहीं दिखा होगा। ये आप जब पढ़ रहे होगे तो इस पर शायद किसी ने ध्यान भी नहीं दिया होगा। तो वही जो एग्जामिनर है और जब आंसर आप लिख के आते हैं तो निहिलिज्म जैसे कंसेप्ट को यहाँ पे काफ़ी अलग से पॉप आउट किया गया, दिखाया गया कि नीत्शे का निहिलिज्म कंसेप्ट है, यानी कोई रिलीजन नहीं होता। तो रिलीजन के बगैर भी सोसाइटी is possible, वो हमें देखने को मिल रहा है कहाँ पे, साफ देखने को मिल रहा है Through the looking glass के उस तरफ, एज एलिस जिसकी एक सेंट्रल फिगर है। तो ये निहिलिज्म कंसेप्ट और निहिलिस्टिक कंसेप्ट को भी इसमें दिखाया गया है। It mean the absence of the religion. इसके बाद भी सोसाइटीज अगेन, हम सोसाइटी को देख रहे हैं और उसके rules regulation in chess coordinated frame हम उसको बिल्कुल देख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो through the looking glass what the Alice found there is the reconciling of the science and art through the parallel. साफ लग रहा है कि बिल्कुल साइंस एक तरफ मूव कर रही है और एक तरफ आर्ट मूव कर रही है, और आर्ट और साइंस का जो एक्सेलेंट ब्लेंड किया गया that is really profound, है ना, बहुत ही शानदार है। That's really stunning splendour, जो बोलना है आपको बोलो, पर हाँ बिल्कुल शानदार।
तो फाइनली अब जहाँ जहाँ तक कि जैसे कहानी बताई गई थी, जैसे जैसे मैंने आपको बताया, तो वो सब तो हमने देखा कि क्या है क्या नहीं। इसके साथ साथ जो इसमें इस वीडियो को जब आप देख रहे हो, इनमें दो तीन बातों का ध्यान रखना है आपको। पहले तो कि डडाइज्म जैसे कंसेप्ट को आप पक्का पेपर में लिख के आना, डडाइज्म हो गया। सेकेंड थिंग, सरियलिज्म कंसेप्ट को आप प्लीज़ वहाँ मेंशन करना। सरियलिज्म के बाद आप उसके बाद इसको आप एक फिलोसफिकल और साइकोलॉजिकल प्रेजेंस इसमें आप साफ दिखा सकते हो। डार्विनियन कंसेप्ट को आप प्लीज़ वहाँ मेंशन करके आना। अगर क्वेश्चन में अगर लग रहा है कि कहीं ना कहीं नेसेसिटी है तो डार्विनियन कंसेप्ट और विक्टोरियन कंसेप्ट को और सर्वाइवल फॉर the fittest वाले जैसे ऐसे कंसेप्ट को उसमें पक्का दिखाना। और क्यूबिज्म यानी थर्ड डायमेंशन ऑफ राइटिंग को भी उसमें मेंशन करना है और निहिलिस्टिक कंसेप्ट को भी उसमें मेंशन करना है। अगर ये क्वेश्चन अगर इस तरह से अगर आप आंसर को कवर करते हैं तो बहुत अच्छे नंबर आएंगे, यानी आउटस्टैंडिंग नंबर आएंगे। और इसके साथ राइटिंग तो वैसे काफ़ी कंफ्यूजिंग है और मुझे पता है इस वीडियो को देख के कई मन में डाउट आ रहे हैं क्या इतनी कॉम्प्लेक्सिटीज़ है कि नहीं है। और मेरी तरफ से अगर मैं बोलूँ तो बिल्कुल है, ठीक है। और ये लिखना ज़रूरी है कि नहीं है, लिखना भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। बाकी आप सब जगह देख रहे होगे अलग अलग वीडियो में अलग अलग जगह इसकी कहानी को भी कहीं ना कहीं मोल्ड किया गया है। अगेन कहानी में कुछ नहीं है, कई जगह आपको जोकर मूव करवाएगा, कई जगह अगर जोकर को हटा के किसी और तरफ से मूव करवाते हैं, क्योंकि फेरी टेल है तो हर किसी ने अपने एनिमेटेड फॉर्म में डालने के लिए उसे अलग अलग तरह से लीड किया है, पर उसमें कोई दिक्कत नहीं है। मेन कहानी का जो पार्ट है यानी जो सेंट्रल प्लॉट है वो किसी ने भी नहीं छेड़ा, वो सबने मैनेज किया है। तो सेंट्रल प्लॉट हमें मेन पता होना चाहिए। अगेन सेंट्रल प्लॉट है ना, उसका एग्जीक्यूशन is not important कि एग्जीक्यूट कैसे किया है, क्योंकि हम सिनेमा स्टडी नहीं कर रहे। अगर हम सिनेमा स्टडी कर रहे होते तो हमें एग्जीक्यूशन पे ध्यान देना होता, कौन आया कौन गया कब क्या है क्या नहीं आया, तो हमें स्टेज ओरिएंटेशन को लगाना, ये सिनेमा नहीं है। अगेन हम लिटरेचर को पढ़ रहे हैं और हमें सिर्फ इसके एनाटमी करनी बहुत जरूरी है। और एनाटमी का मतलब क्या है, कोर इंजीनियरिंग, जिसमें Dadaism, surrealism, unconscious, conscious, Sigmund Freud का आईडी कंसेप्ट और सुपर ईगो और ईगो कंसेप्ट और क्यूबिज्म और निहिलिज्म, ये सारे कंसेप्ट इसके साथ हैं। और इसके साथ यार प्लीज़ इसको सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को, और कुछ इधर उधर के जो लोग हैं वो उल्टे सीधे कमेंट कर रहे हैं उस पर ध्यान मत देना, ठीक है। और ये देखो ये जो टीम है, टीम ने पता नहीं क्या ये अच्छा सा चेहरा बना दिया, जो भी है ये हमेशा कुछ ना कुछ नया करते रहते हैं, तो सही है, कुछ अच्छा सा लगता है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। और इस बारी जल्दी आने वालों में ये सारे जो जिसके POPULAR LITERATURE का काम दे रखा है कि मुझे POPULAR LITERATURE के ये सबको कवर करो, बिल्कुल करूँगा कवर। और इसके रिगार्डिंग अगर कोई भी अगर आपको दिक्कत हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में पक्का मेंशन करो, मैं आऊँगा उस वीडियो को बहुत डीप से समझाऊंगा और बिल्कुल एक्सेलेंट, ठीक है। Okay, thank you, take care.